Hi everyone, very good afternoon to all of you and you are most welcome. Welcome to selection target. कैसे आप सभी लोग और कैसी चल रही है आपकी तैयारी? सभी लोग सेशन को प्लीज़ लाइक और शेयर ज़रूर कर दीजिए। हमारे बीच लाइव है राजेश कुमार, निधि, प्रमिला, मनीषा, साक्षी, शालिनी, शत्रुघ्न, मोहम्मद अयाज, नौनिहाल सिंह, प्रवीण सैनी, कल्पना, शिवानी, रूबी दीक्षित, आकांक्षी, चलिए पूजा वाशने, आप सभी का स्वागत है। हाँ, बाकी सभी लोग जुड़ रहे हैं तो उससे पहले छोटी सी जानकारी ये कि जो लोग एलटी का बैच ज्वाइन करना चाहते हैं, चाहते हैं कंप्लीट Grammar मिले, साथ में लाइव क्लासेस आप अटेंड कर पाए, तो आप ज्वाइन कर सकते हैं। अभी ट्वेंटी परसेंट ऑफ है और डिस्काउंट मिलेगा टेन डेज तक। टेन डेज के बाद में पूरा चार्ज लगेगा। तो जो लोग इंटरेस्टेड है वो ज्वाइन कर सकते हैं। थर्टी फर्स्ट दिसंबर अक्टूबर तक वैलिड रहेगा। आपको डिटेल क्लासेस मिलेंगी, लाइव मिलेंगी, पीडीएफ नोट्स भी मिलेंगे, प्रैक्टिस सेशंस मिलेंगे, वीडियोस मिलेंगे, पीडीएफ मिलेंगे आपको, और वोकैब क्लासेस की भी वीडियोस और पीडीएफ मिलेंगे। यानी आपको लाइव क्लासेस मिलेंगी। यदि आप अटेंड नहीं कर पाते हैं तो फिर आप रिकॉर्डेड भी देख सकते हैं, ठीक है। और ये नंबर है जिस नंबर पर आप क्वेरी कर सकते हैं, ये एलटी के लिए है, याद रखिएगा। जो लोग tgt pgt के लिए भी Grammar पढ़ रहे हैं उनके लिए भी ये हेल्पफुल रहेगा, काफ़ी इंप्रूव्ड Grammar मिलेगी आपको, ठीक है, एलटी के स्टैंडर्ड से। और दूसरी चीज़ ये कि जो लोग मेंबरशिप लेना चाहते हैं, टीजीटी और पीजीटी की मेंबरशिप लेना चाहते हैं, वो फोर नाइन नाइन में ज्वाइन कर सकते हैं। थर्टी फर्स्ट जुलाई तक वैलिड रहेगा, क्योंकि ये सारी वीडियो जो है वो जो प्रैक्टिस सेशन को छोड़ करके बाकी सारी वीडियो दिसंबर लास्ट तक क्या हो जाएंगी, प्राइवेट हो जाएंगी, ये बात ध्यान रखिएगा। तो डिटेल क्लासेस मिलेंगी, इसमें भी आपको प्रैक्टिस सेशंस मिलेंगे, वोकैब मिलेगी और साथ में वीडियो क्लासेस भी मिलेंगी। मतलब बहुत कुछ आपकी उम्मीद से कहीं ज़्यादा। तो शुरू करते हैं आज का सेशन। हाँ, और चूंकि आपको पता है कि आंखों में प्रॉब्लम थी, इस वजह से मैंने मैराथन नहीं ली है, तो मैंने spelling error ले लिया, क्योंकि ये किसी मैराथन से कम नहीं है, क्योंकि इसमें ग्यारह क्वेश्चंस आपको पता है spelling error के पूछे जाते हैं, ठीक है। चलिए, प्रणाम समर सिंह, आंसर दीजिए क्वेश्चन नंबर फर्स्ट का क्या होगा बताइए। ग्यारह नंबर के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, लापरवाही मत कीजिएगा क्योंकि सावधानी हटी तो दुर्घटना घटी, ठीक है। बताइए इसमें कौन सी स्पेलिंग करेक्ट है बताएं। चलिए बिल्कुल, चलिए कान्हा शेखर, निधि, विशाखा, आंसर दीजिए बेटा क्या होने वाला है। चलिए हम्म प्रणाम महजबीन। चलिए शुभ्रा, अखंड, ज्योति, राखी, कल्पना, वंदना, शुभ्रा, तनु, ए आंसर कर रहे हैं सब लोग, कह रहे हैं गुरुजी ए आंसर होगा, मतलब पहले क्वेश्चन में ए आंसर है। चलिए बढ़िया है, ए आंसर बिल्कुल सही है। Observer, O B S E R V E R, जैसे देखिए सर्वर होता है ना, सर्वर, उसी में ऑब लग गया, सर्वर हो गया, मतलब कि आपका क्या होगा, समीक्षक बोलते हैं। क्या बोलते हैं, समीक्षक। जो समीक्षा करने वाला होता है उसको ऑब्जर्वर बोलते हैं। और ऑब्जर्व की स्पेलिंग गलत है, इसकी स्पेलिंग क्या सही होनी चाहिए, वो होनी चाहिए O B S E R V E होना चाहिए, ऑब्जर्व। इसका मतलब होता है समीक्षा करना, ठीक है। क्या होता है, समीक्षा करना होता है।
इसकी स्पेलिंग भी गलत है। ऑब्जर्वेंट में क्या होता है, पहले तो ऑब्जर्व लिखना है और वेंट में वी ए एन टी लिखना है, ठीक है। सर्वेंट नहीं होता, जैसे सर्वेंट नौकर वाला, वही लिख देना है। तो ऑब लगा दिए ओ बी और सर्वेंट, यानी इसका मतलब होता है जिसकी बड़ी तेज नजर होती, पैनी नजर होती, उसको बोलते हैं ऑब्जर्वेंट, है ना। और ऑब्जर्विंग की स्पेलिंग में भी आपको पता है कि बेटा एस के बाद में ई लगाना, O B S E R V I N G, observing लिखना है, यानी अवलोकन होता है। इसका मतलब क्या होता है, अवलोकन करना, निरीक्षण करना, ठीक है। तो so A will be the right option. Clear हो गया। चलिए बढ़िया आंसर कर रहे हैं आप लोग, लेकिन डिटेल में मैं इसलिए समझा रहा हूं ताकि आपको चीजें क्लियर होती चलें। अब आंसर दीजिए क्वेश्चन नंबर टू का क्या होगा, बताइए, इसका spelling error बताइए कि इसमें कौन सा राइट ऑप्शन होगा। चलिए प्रणाम नीरज, हुमायरा सिद्दीकी गुड आफ्टरनून, बिल्कुल, विकास शर्मा, प्रीति मित्तल, हाँ रेशु, और हाँ रितु चौधरी। चलिए किसी का नाम अगर नहीं बोल पाया करूँ ना तो उसके लिए माफ़ कर दिया कीजिए, क्योंकि बहुत सारे बच्चे हैं, कभी कभी नाम नहीं ले पाता हूँ सभी का, ठीक है। चलिए हरिकेश कुमार, बिल्कुल, रिंकल, हाँ आशुदिमन, आंसर दीजिए बेटा क्या होगा। चलिए आ, इसमें सी आंसर, देखिए क्वेश्चन नंबर डाल दिया कीजिए ताकि मालूम चल सके आप कौन सा आंसर कर रहे हैं। बहुत लोग डी ऑप्शन कर रहे हैं, बहुत लोग सी ऑप्शन कर रहे हैं, बहुत लोग बी भी कर रहे हैं, लेकिन मोस्ट ऑफ द स्टूडेंट जो है वो डी ऑप्शन कर रहे हैं। तो बिल्कुल सही ऑप्शन है मिलेनियम, डबल एन होता है, आपको ये ध्यान रखना है। मिलेनियम मतलब जो हजार वर्ष होते हैं ना, हजार वर्ष को क्या बोलते हैं, मिलेनियम बोलते हैं, जो हजार वर्ष या सहस्राब्दी बोलते हैं संस्कृत में, सहस्र मतलब हजार होता है ना, तो सहस्राब्दी बोलते हैं उसको ये, ठीक है। तो मिलेनियम की स्पेलिंग में ये होता है कि एम आई होता है बेटा, फिर आपको डबल एल ई एन लिखना है, ठीक है, ठीक है, यानी ऐसे बना लीजिए M I double L E N, million पहले कर लीजिए, फिर इसके बाद एन आई यू एम फिर कर लीजिए एक बार, दो बार, ठीक है। तो एन आई यू एम, तो ये एक एन हो जाएगा, एक एन ये हो जाएगा। इंपॉर्टेंट मीनिंग है millennium, M I double L E फिर double N I U M, important है, याद रखिएगा। D will be the right option. Clear हो गया? हाँ, वेरी इंपॉर्टेंट मीनिंग, बिल्कुल। चलिए प्रदीप, ओके। इसके बाद आंसर दीजिए क्वेश्चन नंबर थर्ड का क्या होगा बताइए, इसमें क्या होगा बताएं। <clears throat> हाँ ठीक है, मेरी कोशिश ये कि नई मीनिंग्स आपको सीखने को मिले spelling error में। नहीं शिवम, आज मैराथन नहीं है, मैंने बताया ना मेरी आंख में प्रॉब्लम है और मैराथन के लिए फिर मैं मॉर्निंग में क्लास नहीं लूँगा। जिस दिन मैराथन होगी उस दिन मॉर्निंग की क्लास नहीं चलेगी, तभी मैराथन हो पाएगी, क्योंकि उसके लिए भी पीपीटी बनाने में चार घंटे लगते हैं मैराथन क्लास बनाने में, तो मैराथन नहीं हो पाएगी, ठीक है। अभी जब तक तबीयत दुरुस्त नहीं कर लूँगा, मालूम चला कि <laughs> फिर से कुछ हो गया तो फिर छुट्टी दो चार दिन की है। चलिए आंसर दीजिए बेटा क्या होगा, ठीक है।
हाँ बिल्कुल, ए इसमें क्या होगा, थर्ड का सी आंसर कर रहे हैं, बहुत लोग सी कर रहे हैं, सी ही कर रहे हैं सब लोग, है ना। तो C will be the right option. Abbreviate पढ़ाया मैंने, एब्रीविएट का मतलब होता है कंसाइज, यानी कि संक्षिप्त है। क्या होता है, शॉर्ट में, इन शॉर्ट, ठीक है ना। स्पेलिंग में क्या होता है, ए डबल बी होता है, डबल बी होता है एब्री, ठीक है, A double B R E abbrevi, और V eight, V eight last में ए टी ई वी है, ठीक है। इसमें डबल बी नहीं है बेटा, इसमें भी स्पेलिंग में ए नहीं है और इसमें भी गलत लिखा हुआ है। So C will be the right option, abbreviate, ठीक है। बात समझ में आ गई। हाँ कल संडे है, कल की छुट्टी रखिएगा आप लोग, ठीक है। हाँ अभी थोड़ा रेस्ट भी करना है ना, वरना आप, और आपको रिवीजन करना है। रेस्ट मेरा रहेगा बट रिवीजन आपका रहेगा, ठीक है। आप लोग रिवीजन करते रहिएगा। हाँ बिल्कुल बिल्कुल। चलिए आलोक आंसर दीजिए, क्या होगा क्वेश्चन नंबर फोर का, क्या होगा? बिल्कुल नीतू, दवा ववा चल रही, सब ठीक है। बिल्कुल बिल्कुल सर, इतने क्वेश्चंस ही ना। हाँ ज्योति, क्वेश्चंस तो बहुत पढ़ाया मैंने आप लोगों को, मोर देन एनफ, इतना पढ़ा दिया है कि आप <laughs> गले तक भरे हुए हैं। अगर उन्हीं को रिवाइज करते रहे ना तो एग्जाम क्लियर हो जाएगा, Grammar पोर्शन में कोई दिक्कत नहीं आएगी। चलिए गुड आफ्टरनून आकाश रघुवंशी। हाँ बिल्कुल बिल्कुल। <clears throat> हाँ संडे बोले तो फंडे। फोर का ए आंसर आना स्टार्ट हो रहा है। चलिए शत्रुघ्न ने आंसर किया फोर का ए, लेकिन देखिए ऑनेस्टली सभी लोग आंसर करेंगे, जितने भी स्टूडेंट हैं गूगल से निकाल करके मीनिंग नहीं बताएंगे, ऑनेस्टली आंसर कीजिए क्योंकि आपके एग्जाम में पूछा जाएगा ये, ठीक है। तो जिन्होंने भी ए आंसर किया बिल्कुल सही आंसर है। ए डबल पी एफ हो गया, फिर आर आर टस, ऐसे याद रखिएगा, जैसे लिखा वैसे पढ़िए, बच्चों की तरह स्पेलिंग्स को पढ़िए, कभी रॉन्ग नहीं होगा। ऐप होगा, ए डबल पी ऐप हो गया, और एराटस A R A T U S. जैसे आपने मैंने तोड़ के ऐसे दिखाया, आपके एग्जाम में आपके सामने होगा ना तो आप इजीली समझ जाओगे क्या लिखना है हमको, A double P A R A T U S, ठीक है, एराटस ऐसे बना लीजिए। तो अपरेटस का मतलब क्या होता है, उपकरण होता है। क्या होता है, उपकरण होता है, इक्विपमेंट जिसको आप बोलते हैं, क्या बोलते हैं, इक्विपमेंट, ठीक है। और कभी भी इक्विपमेंट का इक्विपमेंट्स नहीं बनाते हैं, ये भी ध्यान रखिएगा, इक्विपमेंट ही लिखता है, इसका प्लूरल नहीं बनता है, ये मैंने आपको पढ़ाया है। So A will be the right option, O नहीं होगा, और बेटा यहाँ पर ई नहीं होगा, और यहाँ पर भी कुछ ऐसा गड़बड़ होगी, हाँ इसमें ई एक्स्ट्रा लग गया हुआ है, ठीक है। So A will be the right option. Clear हो गया, याद रखिएगा। यदि आप लोग spelling error को नज़रअंदाज कर रहे हैं तो जान लीजिए कि आप बहुत बड़ा नुकसान कर रहे हैं, तो ये भी दिमाग में रख करके सीरियसली पढ़ना है इसको। तो आंसर दीजिए क्या होगा करेक्टली स्पेल्ड में, इसमें क्या होगा बताइए।
कोई बात नहीं मनीषा, ठीक है, कोई बात नहीं। <laughs> हाँ बिल्कुल सावित्री, ठीक है, चलिए। <laughs> कौन बोला ये, कौन बोला? राखी करे जो सबसे पहले आंसर करेगा वो चीटिंग कर रहा है, तो सभी आंसर नहीं करेंगे, सब चुपचाप बैठे रहेंगे। हाँ, ये कौन सी बात हुई? <laughs> ये कौन सी बात हुई? चलिए गुड आफ्टरनून सना और संजय, बताइए इसका आंसर क्या होगा बेटा? चलिए बताइए। ठीक है, इसमें क्या हो रहा है, सी आंसर कर रहे हैं, फाइव का सी आंसर कर रहे हैं। बहुत लोग बोल रहे हैं सर सी आंसर होगा, बिल्कुल सी यहाँ पर एकदम सही है। बीक्विथ की स्पेलिंग होती है बेटा बी ई और Q U E A T H होता है। देखिए याद कैसे करें, क्विथ लिखा है ना, तो क्विथ में एक फील अगर आप देखें तो ऐसा लगा जैसे डेथ लिखा हो ये, मतलब मृत्यु, ठीक है। बी मतलब होना होता है, लेकिन डेथ मतलब यहाँ पर मृत्यु के बाद आपको क्या मिलती है, किसी की वसीयत मिलती है कि नहीं मिलती है, है ना, वसीयत मिलती है। तो बीक्विथ का मतलब होता है वसीयत में देना, क्या होता है, वसीयत में देना होता है, ये बात ध्यान रखिएगा। सो यहाँ पर आपका सी आंसर जो होगा वो सही हो जाएगा, ठीक है। बी ई होता है, बी ई, बी और यहाँ पर क्वेथ, Q U E A T H, क्वेथ यानी वसीयत में देना, ठीक है। थोड़ा सा लॉजिक लगा देंगे तो याद करने में थोड़ा आसानी रहेगी, बस ये है सिंपल सा अपना फंडा कि याद होना चाहिए, हैं, चाहे वो मुर्गी का अंडा <laughs> पुलिस का डंडा, हाँ बिल्कुल बिल्कुल याद होना चाहिए, जैसे बचपन में याद करते थे। अब आपको आंसर देना है क्वेश्चन नंबर सिक्स का क्या होगा बताइए। चलिए आंसर दीजिए। हाँ हाँ बिल्कुल बिल्कुल संजय। चलिए रमाकांत गुड आफ्टरनून सर, आजकल आंखों में सब सेम लगता है। चलिए कोई बात नहीं, वो एक एक बताए ना, हम लोग जल्दीबाजी में क्या होता है, एक एक वर्ड नहीं चेक, एक एक अल्फ़ाबेट चेक नहीं करते हैं, जबकि आपको एक एक अल्फ़ाबेट चेक करके चलना है, ठीक है। हाँ क्योंकि spelling error है ना, इसमें एक एक अल्फ़ाबेट देखना पड़ेगा। चलिए आंसर दीजिए क्या होगा। बहुत इंपॉर्टेंट मीनिंग है, याद रखिएगा। चलिए कुछ लोगों ने बी आंसर किया, कुछ लोग डी आंसर कर रहे हैं बटेलियन की स्पेलिंग में। चलिए देखिए बहुत लोग डी ऑप्शन कर रहे हैं, लेकिन इसमें जो राइट ऑप्शन है वो ये वाला है, बटेलियन, ठीक है, B A double T A L I O N, ये वाला बटेलियन है, इसमें सिर्फ एक एल होगा कि डबल एल होता है, मैं गलत बता रहा हूँ क्या? रुकिए मुझे कंफर्म करने दीजिए, क्योंकि मुझे लग रहा है डाउट हो रहा है मुझे इस पर। सो प्लीज़ एक सेकंड का टाइम दीजिएगा, ठीक है। मुझे डाउट हो रहा है क्या, मुझे भी लग रहा है कुछ, मैं भी कंफ्यूज हो रहा हूँ, एक बार रुकिएगा ज़रा, ठीक है, चेक कर लेते हैं, क्यों गलत पढ़ाना, इससे अच्छा है सही पढ़ाते हैं।
आ जाओ भैया, बटालियन, सभी लोगों की बटालियन की स्पेलिंग क्या है? B A T double T A, अच्छा एक एल होता है, हाँ नहीं मेरा बिल्कुल सही है, आप लोग गलत कर रहे हैं बेटा, ठीक है। इसमें बेटा बी वाला ही सही है, ठीक है, बिल्कुल बिल्कुल बी ही सही होगा, बी सही होगा। बटालियन में एक ही एल होता है, वही मैं कहूँ मुझे एक लग रहा है बट सारे लोग डी दे रहे हैं, मुझे लगा शायद मैं कहीं गलत तो नहीं हूँ <laughs> और कन्फ्यूजन नहीं होना चाहिए, है ना, आराम से पढ़ते हैं। तो B A double T A बट्टा लग गया, और किस पे डबल एल आई ओ एन, ठीक है। तो ऐसे याद रखिएगा कि battle B A double T बता, लेकिन स्पेलिंग बैटल की गलत हो जाएगी फिर, है ना, लेकिन स्पेलिंग रखिए बट्टा, ठीक है, ये बना दिया आपने, डबल एल आई ओ एन यानी लॉयन लगा हुआ है, बटालियन शेर जैसा बिल्कुल अपना सैन्य दल, ऐसे बना लीजिएगा। तो बेटा सॉरी डबल एल होता नहीं है पहली बात तो, देखिए यही होता है ना कंफ्यूजन में, बट्टा लग गया किसको, लॉयन को बट्टा लग गया। मैं ट्रिक बता रहा हूँ याद करने वाली है, ठीक है, मेरी बात को ध्यान से सुनिएगा बेटा एक बार फिर से। बट्टा लग गया लॉयन को, ये बताना था मुझे, है ना, बट्टा लग गया लॉयन को, किसको लग गया, लॉयन को बट्टा लग गया। बस ऐसे बना लीजिए, जीवन में कभी गलत नहीं होगा। बटालियन बन गया, बटालियन का मतलब होता है सैन्य दल होता है, क्या होता है, सैन्य दल होता है, ध्यान रखिएगा, ठीक है, अब कभी गलती नहीं होगी। बट्टा लग गया लॉयन को, ऐसे याद रखिएगा, क्लियर हो जाएगा। B will be the right option. वैसे भी हमारी बटालियन बिल्कुल शेर जैसी ही होती है, है ना। चलिए इसके बाद आपको आंसर देना है क्वेश्चन नंबर सेवन का क्या होगा बताइए। बिल्कुल हाँ हाँ बिल्कुल अन्नपूर्णा, ऐसा हो जाता है, ठीक है, कितने भी आप पढ़े लिखे हो और माइनर मिस्टेक्स कंफ्यूजन ये सब चलता रहता है। हाँ एक ही एल होगा, ठीक है, लॉयन वाला, बिल्कुल हाँ बिल्कुल निधि, गलत कभी नहीं होगा क्योंकि बट्टा लग गया लॉयन को, बटालियन। <laughs> चलिए कोई बात नहीं, कोई बात नहीं। भैंस भी ना आप पे ना हत्या का मुकदमा चलेगा, इतनी भैंसें मारी हैं आपने जिसकी कोई सीमा नहीं है, दूध का अकाल पड़ आएगा फिर। डी ऑप्शन कर रहे हैं आप लोग इसमें, सेवन वाले में क्या होगा बेटा, डी ऑप्शन कर रहे हैं, हैं? हम्म चलिए डी आ रहा है, तो चलिए डी वाला जो कर रहे हैं बिल्कुल सही कर रहे हैं, अच्छी बात है, बिल्कुल सही है। डिसर्निंग में D I S C E R होता है, ठीक है, इसमें कंफ्यूजन होता है कभी कभी, बट यार कि डिसर्निंग सा का सेंस जो रहता है ना वो एस सी वाला ही निकल करके आता है, तो डिसर डिसर्निंग, ठीक है, D I S C disc हो गया, फिर earning E R N I N G. लेकिन इसमें ये ध्यान रखना है कि ई के बाद में ए आर अर्निंग कमाने वाला मत लगा दीजिए, ठीक है, ये डिस्क हो गया डिस्क और फिर E R N I N G, तो ये होता है। लेकिन यहाँ पर क्योंकि डिसर्निबल लिखा है तो डिसर्निबल लिखा है तो इसको आप ऐसे बना दीजिए, ऐसे बना दीजिए, ठीक है, ये लगा दीजिए, बस सिंपल सी बात, बी एल ई लगा देना है। So D will be the right option, ठीक है। मैंने डिसर्निंग लिख दिया, वो डिसर्न डिसर्निबल लिखा हुआ है, कोई बात नहीं, वो तो बी एल ई लगा देना है आपको I N G की जगह पर, ठीक है। इसका मतलब होता है दृष्टिगोचर होना, ठीक है, दिखना, प्रत्यक्ष होना, वो चीज़ है। इसका क्या होगा बताइए, चलिए हाँ बिल्कुल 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 सत्यवर्धन, इसलिए तो मैं कह रहा हूँ कि जो मेरा वोकैब का ये एरर वाला, मैंने छः क्लासेस ली हैं, ये सिक्स क्लासेस है, ये आज को मिलाकर के छः क्लासेस आपकी हो जाएंगी वो इसमें spelling error में, और यकीनन आपको उसमें से मिल जाएगा, मुझे ऐसा विश्वास है। ठीक है, चलिए आंसर दीजिए क्या होगा इसका बताइए। गुड आफ्टरनून सुमन सैनी, रेबल राज, चलिए हाँ निधि मौर्य, प्रेमलता दुबे, संजय, चलिए आंसर दीजिए बेटा। चलिए हाँ इंग्लिश विथ माया, चलिए आंसर दीजिए। Pooja Singh, okay D answer कर रहे हैं, D D D D D, बेटा डी आंसर कर रहे हैं आप लोग, डी आंसर कर रहे हैं, है ना, लेकिन आंसर बी वाला सही होगा। ठीक है, E X H I exhilarate, ठीक है, लारेट, ई एक्स एच आई इसको अलग कर लीजिए, लारेट करिएगा, लारेट, ठीक है, L A R A T E, लारेट बनाइएगा, ना कि ये एक्सिलरेट वाला नहीं बनाना है, ठीक है, याद रखिएगा। तो यानी इसमें क्या होगा, B will be the right option. ठीक है, सभी लोग डी कर रहे हैं, क्या बात है, सभी लोग डी कर रहे हैं, है ना। जब आप लोगों की मेजोरिटी ज़्यादा होती है ना तो ऐसा लगता है कहीं मामला गड़बड़ तो नहीं हो रहा है, ठीक है, लेकिन बेटा याद रखिएगा कि L A R A T E होता है, ये बात ध्यान रखिएगा। B will be the right option, very important meaning है, E X H I L A R A T E, exhilarate. Exhilarate का मतलब होता है खुश करना, किसी को क्या करना, खुश करना, ठीक है, पैसिफाई, शांत करना, खुश करना, प्लीज करना, प्लीज, है ना, एक प्लीज तो रिक्वेस्ट होता है, एक प्लीज खुश करना भी होता है। तो चलिए B will be the right option यहाँ पर हो जाएगा, क्लियर हो गया। चलिए आरपी त्रिपाठी जी कह रहे हैं बिल्कुल बिल्कुल एक होगा, ठीक है, याद रखिएगा। आंसर दीजिए क्वेश्चन नंबर नाइन का क्या होगा बताइए। है बढ़िया मीनिंग है कि नहीं है ये बताइए पहले, मजा आ रहा है कि नहीं आ रहा है, है ना। गलत भी हो ना तो भी कोई टेंशन नहीं लेना है। हाँ मैं बता रहा हूँ ना आप तनु, मेजोरिटी आप लोगों की इतनी ज़्यादा हो जाती है कि मुझे लगता है कि कहीं मैं ही तो गलत नहीं हूँ, कहीं मैं ही तो गलत नहीं हूँ, लेकिन फिर मुझे लगता है कि नहीं, अपने आप पे भरोसा रखना पड़ेगा, हम गुरु जी हैं। <laughs> चलिए बताइए क्या होगा, फैसिनेट की स्पेलिंग क्या होगी। ठीक है, ए आंसर कर रहे हैं बहुत लोग, ए कर रहे हैं, चलिए कुछ लोग बी भी कर रहे हैं। बेटा फैसिनेट में देखिए फिर सा आया ना, तो मैंने कहा ना एफ ए एस सी लगाते हैं, जब सा का सेंस आता है, सा का मतलब प्रोनाउंसिएशन आता है, तो एस सी लगाते हैं। फैसिनेट, फैसिनेट का मतलब होता है आकर्षित करना, है ना, कि बड़ी फैसिनेटिंग जॉब है, बड़ी आकर्षित करने वाली जॉब है, आकर्षित करना, ठीक है, ये हो जाएगा इस ये वाला। सी एस नहीं होता, गलत है, और ये इसमें एफ ई नहीं होता, गलत है, और इसमें एस नहीं है तो ये भी गलत है। So A will be the right option, fascinate. Are you getting my point? चलिए हाँ नहीं, मेजोरिटी का देखिए मत, अपना आंसर दीजिए बस। फैसिनेट मतलब रिझाना या आकर्षित करना भी होता है। इसमें क्या होगा बताइए। ये मैंने पढ़ाया आपको वन वर्ड में पढ़ाया है, इसकी मीनिंग आप लोगों को बतानी पड़ेगी, ठीक है। चलिए चलिए कोई बात नहीं। शिवम बिल्कुल, सुमन सैनी, परवीन, नदी, निधि, हुमैरा, रीता यादव, कल्पना शर्मा, संजय, अन्नू सिंह। आंसर दीजिए बेटा क्या होगा इसका। कोई बात नहीं प्रमोद, बहुत मैच देखते हैं ना आप, इसीलिए आपका डेटा खत्म हो जाता है। हाँ बिल्कुल राखी, किरण, चलिए इसमें क्या होगा बताएं। और साथ में क्वेश्चन नंबर ज़रूर लिखा कीजिए, ठीक है, समझदारों की तरह। रिम्पल, चलिए डी आंसर कर रहे हैं, बी, इसमें तो ए बी सी डी बच गया पूरा, इसमें तो ए बी सी डी हो गया <laughs> ठीक है। लेकिन इसका जो राइट ऑप्शन होगा बेटा वो होगा सी आंसर सही होगा। क्या होगा? सी आंसर, ठीक है, याद रखिएगा सी आंसर होगा। देखिए स्पेलिंग को देखिए, स्पेलिंग ये समझिएगा, H I E R A R C H Y, hierarchy होता है ना, इसको आप पढ़िए ही पढ़िए, ऐसे याद रखिए बिल्कुल एच आई ई होता है। सबसे पहली चीज़ होता है एच आई ई, और फिर रैरकी में रैर हो गया, और की के लिए सी एच वाई आता है, आपको पता है। हायरार्की, हायरार्की का मतलब होता है जो सामंतवाद वाली व्यवस्था होती है, मतलब सामंत नहीं कहेंगे, महंतवादी कहेंगे, महंतशाही कह दीजिए। कुलीन वाले जो पैसे वाले लोग होते हैं ना, उनकी जो सत्ता होती है, नोबल जो ऑटोक्रेटिक क्या बोलते हैं वो, महंतशाही तो पढ़ा है ना, वो याद रखिएगा बस। पादरियों की सत्ता जो होती है उसको बोलते हैं हायरार्की बोलते हैं, पादरियों की सत्ता, ठीक है। तो H I E R A R C H Y, याद रखिए, गलत नहीं होगा कभी भी, ठीक है। चलिए, हाँ गलती करने के बाद ही आपको याद करना होता है। हम्म, अरे कोई बात नहीं, कोई कोई बेटा देखिए, एक टीचर ना खुद भी एक स्टूडेंट होता है। आपने सुना होगा कि जो दिल्ली यूनिवर्सिटी के एक प्रोफेसर, जैसे आपने उनके बारे में सुना होगा, वो क्या करते हैं, वो हमेशा बोलते हैं कि मैं इस इस सब्जेक्ट का विद्यार्थी हूँ, है ना, तो विद्यार्थी बन के रहना चाहिए। अच्छा चलिए प्रमोद, चलिए चलिए, तब तो बहुत रुपया आपके पास में <laughs> डबल डबल डेटा यूज़ करते हैं। चलिए बताइए क्या होगा इसका आंसर। हाँ पादरी की सत्ता जो होती है उसको बोलते हैं हायरार्की। चलिए एम के, ये कैसी इमोजीज भेज रहे हैं। इलेवन का सी आंसर बताइए क्या होगा। सी आंसर कर रहे हैं, अच्छा चलिए इलेवन में सी आंसर कर रहे हैं, बढ़िया है। Perishable, P E R I S है ना, पैरिश बना दीजिए able, perish, perish, P E R I S H, perish, perish का मतलब नष्ट होने वाला, ठीक है, नष्ट।
डिमोलिश, रियून, बहुत सारी बत, बताएं आपको, डिमोलिश है ना, रियून, देवास्टेट, तबाह करना होता है वो, ठीक है। ये पैरिश है, नष्ट करना। हाँ बिल्कुल, हाँ बिल्कुल, आर के शर्मा, दिव्य कीर्ति सर ने ये बात बताई थी, बिल्कुल ठीक है। C will be the right option, याद रखिएगा, ठीक है। दिव्य, मुझे तो मुझे तो मैं काफ़ी लोगों को सुनता रहता हूँ, मुझे अच्छा लगता है, जैसे कि दिव्य कीर्ति सर उनको सुनता रहता हूँ, मुझे उनका अच्छा लगता है बोलचाल। और एक आपके हो गए संदीप मैसरी सर हो गए, उनका भी सुनता हूँ, बहुत बढ़िया। जब कभी टाइम मिला ज़रूर सुन लेता हूँ, एक दो मिनट ही सही, बट सुनता ज़रूर हूँ। विवेक बिजनेस सीखना है तो विवेक बिंद्रा सर की सुन लीजिए <laughs> है ना, इनका कोई जवाब नहीं है। क्या होगा इसका आंसर बताइए। अगर और ज़्यादा मोटिवेशन चाहना है तो गरीबों को देखिए, है ना। प्रिविलेज का क्या होगा बताइए। हाँ, मेरे सारे पड़ोसी मेरे वाईफाई से नेट चलाते हैं, शिवानी, क्या बात है। <laughs> डिमोलिश, हाँ वो तो चलिए हो गया। इसका आंसर दीजिए क्या होगा प्रिविलेज का। साक्षी कह रही है प्रिविलेज, लिख के नहीं बताइए, ऑप्शन बताइए, ठीक है, तभी मालूम चलेगा। देखिए इसमें बी आंसर सही है बिल्कुल। प्रिविलेज की स्पेलिंग में याद रखिएगा प्रिवी, और विलेज मत समझ जाइएगा, विलेज की spelling V I L E G E लिखिएगा यहाँ पर, वो वाला विलेज नहीं है कि ये वाला विलेज नहीं है, ठीक है, गांव वाला। Privilege P R I V I L E G E, privilege का मतलब क्या होता है? विशेषाधिकार होता है। क्या होता है? विशेषाधिकार होता है, ठीक है, विशेष अधिकार होता है। So B will be the right option. Clear हो गई बात, बाकी ये सब गलत है। B will be the right option, ठीक है, याद रखिएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। प्रिविलेज भी एग्जाम में बहुत बार पूछा जा चुका है, तो आपके चांसेस रहते हैं एग्जाम में पूछे जाने के, ठीक है। आप बताइए क्या होगा इसमें, क्या होगा सस्टीनेंस का क्या होगा बताइए। और लाइक शेयर तो आप करेंगे नहीं, क्योंकि जब तक मैं बोलूँगा नहीं तो आप लोग तो मेरी बात सुनेंगे नहीं, तो लाइक और शेयर कर दीजिए बढ़िया तरीके से। देख रहे हैं 200 लोग के आसपास, 106 लोगों ने लाइक किया है, इतना भेदभाव मत किया कीजिए, देखिए, है ना, दिल ना दुखी कीजिए मेरा। हाँ बिल्कुल रुचि। <laughs> चलिए इसका क्या होगा बताइए। मिथिलेश बिल्कुल ठीक है, कुमारी रिया, हम्म, पियाली, आंसर दीजिए बेटा। थर्टीन का डी आंसर दिया है पियाली ने। और कोई है जो है कोई जंगल में <laughs> जो हमारी वानर सेना से टकरा सके?
इसका आंसर ए कर रहे हैं कुछ लोग, तो सरिता ने ए किया, चलिए बढ़िया, जिन्होंने ए किया है वो बिल्कुल सही है। सस्टीनेंस होता है बेटा, S U S T E होता है। सस्ते, ऐसे बोलिएगा सस्ते, क्या बोलेंगे? सस्ती मत बोलिए, सस्ते बोलिए, सस्ते, ठीक है, सस्ते एन ए एन सी, जिसके सस्ते नैन्स हैं <laughs> सस्ते नैन्स, ठीक है। तो ऐसे ही याद करने के लिए बाकी सस्टीनेंस होता है, सस्ते नैन्सी, N A N C E, ऐसे याद रखिएगा। क्लियर हो गया? चलिए आगे बढ़ते हैं। सस्टीनेंस का मतलब होता है जीविका, यानी कि जो जीवे का, जीने का आधार होता है उसको बोलते हैं सस्टीनेंस, ठीक है, समझ में आ गई। चलिए Sumit Tyagi good afternoon, <laughs> A will be the right option. चलिए इसके बाद आपको आंसर देना है क्वेश्चन नंबर फोर्टीन का क्या होगा। और आज क्वेश्चन से बेटा आपके ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन है, तो छोटा मोटा मिनी मैराथन तो हो ही जाएगा। वैसे फोर्टी होते हैं मैराथन में, मैंने यहाँ ट्वेंटी फाइव लिए हैं, तो छोटा मिनी मैराथन है ये, क्या है? मिनी मैराथन <laughs> ठीक है, आंसर दीजिए क्वेश्चन नंबर फोर्टीन का क्या होगा। बेटा शेयर करते चलिए अच्छे बच्चों की तरह एकदम लाइक करते चलिए, इतना तो बनता है। दो सौ दो लोग हैं अभी तक लाइक नहीं कर रहे हैं, सब लोग लाइक कीजिए, नहीं आगे सेशन नहीं बढ़ाएंगे अब। हाँ हम धरने पे बैठ जाएंगे, अब नहीं भूलेंगे, बिल्कुल भूलिएगा मत, ठीक है। हम्म अब मैं ना स्ट्राइक में मुझे बैठना पड़ेगा, आप लोग लाइक नहीं कर रहे हैं बिल्कुल भी। चलिए फोर्टीन का बी आंसर किया है सभी लोग, कह रहे हैं बी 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 कर रहे हैं, हैं? बी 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 बी, अरे बी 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 मत करिए <laughs> वाइफ वाइफ करिए। चलिए बी आंसर कर रहे हैं, बहुत बढ़िया आंसर है। रेपेलेंट का मतलब होता है आर ई पी ई, ठीक है, और double L E N T, ऐसे तोड़ दिया कीजिए तो आसानी से दिमाग में बैठा रहेगा। R E P E repellent double L E N T, या ऐसे कर दीजिए R E P E L कर दीजिए, फिर एल ई एन टी कर, रेपेल कर दीजिए, फिर लेंट कर दीजिए। इसका मतलब होता है घृणास्पद होता है, क्या होता है? घृणास्पद, घृणा मतलब घिनौना, ठीक है, हाँ लोथसम। चलिए जिन्होंने लाइक शेयर किया thank you, है ना, बहुत जुग जुग जियो मेरे लाल <laughs> पीले, ठीक है। B will be the right option यहाँ पर, रेपिलेंट, ठीक है, आर ई पी ई एल फिर एल ई एन टी, ये याद रखिएगा, B will be the right option. <laughs> हमको भी बीवी मांगता है, बीवी नहीं मांगता है आपको तो हबी मांगता है, हबी हबीबी <laughs> देखिए क्या बन गया है। मैजबीन करिए हमको भी बीबी मांगता है, आपको बीबी नहीं मांगता, आपको हबीबी मांगता है <laughs> मतलब हबी मांगता है। आप लोग कमाल करते हैं, हुँ? कमाल है आप लोग, कमाल। विपिन कह रहे हमको भूल गए, अरे विपिन भाई को कौन भूल गया है, कौन भूल गया विपिन भाई को? आंसर दीजिए क्या होगा बताइए। चलिए बिल्कुल प्रेमलता बिल्कुल ठीक है, गिन्नी शर्मा, हाँ ये <laughs> महजबीन इनको चढ़ाती रहती हैं। अच्छा चलिए मिथिलेश, शिवानी, आलोक <laughs> आ, नहीं, एक बार चेक कर लीजिएगा। देखिए रिपेलेंट में डाउट आया, कह रहे हैं गुरुजी इसमें स्पेलिंग में डाउट है, तो मैं यहीं पर क्लियर कर देता हूँ आप लोगों को, ठीक है, क्योंकि डाउट नहीं होना चाहिए। अब अगर गलत निकला ना समझ लीजिएगा फिर। <laughs> एल सही है बेटा, डबल एल ई एन टी होता है। जब आपको कंफर्म हुआ करे ना तभी टोका कीजिए, वरना सबको डाउट में डाल देंगे। चलिए ठीक है, बात समझ में आ गई। अब आंसर देना था आपको ये वाला। देखिए ये मीनिंग बड़ी अच्छी है, इसमें स्पेलिंग जो है ना वो ये वाली है, आपको मैंने पढ़ाई नहीं, बट बी वाली बिल्कुल सही है, S L E I G S T होता है, ठीक है, ठीक है। क्या होता है, जैसे वेट होता है ना, W E I G S T होता है ना ये, तो इसका आई जी एस टी निकाल लीजिए, ई आई जी एस टी निकाल लीजिए, ई आई जी एस टी निकाल लीजिए। जैसे वेट का होता है ना W E I G S T, ये इसका ई आई जी एस टी निकाल लीजिए और एस एल और लगा दीजिए, तो एस एल और बाकी एट हो गया, एस एल और एट, ठीक है। यानी इसको बोलते हैं छल बल, यानी धोखे से कोई काम करना, उसको बोलते हैं छल बल, यानी स्लीट। इसमें एक चीज मैं आपको बता दूं, एक तो इसमें बाकी सारे गलत हैं, एक और वर्ड होता है S L I G S T होता है, जैसे यहाँ पर वाई की जगह पर आई लिखा होता तो सही हो जाती है। S L I G S T का मतलब होता है थोड़ा, यानी पॉसिटी, स्कार्सिटी, ठीक है, ये बोलते हैं। तो याद रखिएगा, इसमें बोलेंगे B will be the right option, ठीक है, क्या बोलेंगे बी, ठीक है, क्लियर हो गया, याद रखेंगे। चलिए, तो अब किसी को बीबी नहीं चाहिए, सबको हबीबी चाहिए है। <laughs> आंसर दीजिए, इसमें क्या होगा बताइए। चलिए सर्वेश कुमारी, हम्म बिल्कुल, चलिए कीर्ति गौतम, आरवी पटेल, हाँ आंसर देते चलिए बेटा, चलिए ठीक है, याद रखिएगा। <laughs> बी फॉर बीबी नहीं, बी फॉर चलिए हबीबी। हम्म हम शेयर करके आते हैं। अब बिल्कुल आइए विपिन, बहुत देर में सोचते हैं आप। <laughs> हैं, इसमें क्या होगा बताइए, इसमें क्या होगा? चलिए साक्षी, करुणा, बिल्कुल, ओमैक्स, नॉटी, इसमें सी आंसर कर, चलिए आंसर आने स्टार्ट हो गए, सी आंसर कर रहे हैं। चलिए बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया आंसर किया आप लोगों ने, सी, ठीक है। Spon, S P O N, spon, फिर आपने लिखा T A N E ten, और फिर लिख दिया इति, ठीक है, स्पॉन टेन इति, ऐसे याद रखिए, तोड़ दीजिए, हैं एकदम बिल्कुल तोड़ के अलग अलग कर दीजिए एकदम, ठीक है। स्पॉन्टेनिटी याद रखिएगा, स्पॉन टेन इति, ऐसे याद रखिएगा, C will be the right option. Spontaneity, स्वच्छ, इसका मतलब होता है स्वच्छंदता होता है, क्या होता है, स्वच्छंदता होता है, याद रखिएगा। क्लियर हो गई बात?
ठीक है, वेरी गुड। चलिए तो C will be the right option. अब आपको सबको सी सी चाहिए। हाँ, इसके बाद आंसर दीजिए क्वेश्चन नंबर सेवनटीन का क्या होगा, बताइए इसका क्या होगा, करेक्टली स्पेल्ड क्या होगा बताइए। Okay Vipin thank you. Answer दीजिए क्या होगा बताइए। बहुत इंपॉर्टेंट मीनिंग है ये वाली, इंपॉर्टेंट है, ठीक है, वेरी इंपॉर्टेंट मीनिंग। चलिए बताइए बताइए क्या होगा। रमा चौधरी ए। चलिए इसमें कुछ लोग ए आंसर कर रहे हैं, कुछ लोग डी आंसर कर रहे हैं, कंफ्यूज हो रहे हैं आप लोग। कोई बात नहीं, मैं आपको बता रहा हूँ सर्जेंट की स्पेलिंग में बेटा एस ई आर होता है, पहली बात तो यह रखिएगा याद, एस ई आर होता है, यहीं पर कंफ्यूजन होता है कि एस ई आर होता है कि एस ए आर होता है कि एस आई आर होता है, ये दिमाग लगाते हैं, बट एस ई आर होता है और जीएंट में जी ई ए एन टी होता है, ठीक है। यानी ऐसे रखिए एस ई आर फिर सर जी और एंट, ऐसे याद रखिएगा, सर सॉरी जी में स्पेलिंग ये लिखिएगा, सर जी एंट, सर्जेंट होता है, सर्जेंट, ठीक है, सर्जेंट। सर्जेंट मतलब होता है हवलदार को बोलते हैं, और जो एक बहुत बड़ा उच्च कोटि का वकील होता है, उच्च कोटि का वकील होता है, उसको भी हम क्या बोलते हैं, सर्जेंट बोल देते हैं, ठीक है, ये बात ध्यान रखिएगा। तो यानी D will be the right option हो जाएगा। क्लियर हो गई बात। तो S E R G E A N T होता है सर्जेंट, ठीक है। जितने लोग लाइव देख रहे हैं बेटा, क्लास पे ना साढ़े बारह बजे डेली क्लास होती है, डेली free class है साढ़े बारह बजे वाली, फ्री प्रैक्टिस मैराथन वोकैब सब आपको मिलता है, ज़रूर ज्वाइन किया कीजिए जिनको ये बात नहीं पता है, ठीक है। बाकी किसी क्वेरी के लिए इस नंबर पे कॉल कीजिए। एलटी का बैच चल रहा है, ज्वाइन करना चाहते हैं ज्वाइन कर लीजिएगा। tgt pgt भी चल रहा है, ज्वाइन करना है ज्वाइन कर लीजिएगा, ये नंबर पर कॉल करनी है बस, ये मैसेज कर देना, व्हाट्सअप कर देना है। चलिए बताइए क्या होगा, बिल्कुल इसका क्या होगा बताइए। चलिए शिवानी सिंह, हाँ, हुमैरा, जूही और Vikas Sharma, Manisha Pandey, upper level lawyer, हाँ बिल्कुल बिल्कुल बताएं। काफ़ी मीनिंग्स आपको नई और अच्छी यूनिक मीनिंग मिली होंगी यदि आप ध्यान करेंगे। ये क्या होगा बताइए, इसका जो आंसर था मेमेंटो, आपने पढ़ा होगा मेमेंटो, है ना, स्मृति चिन्ह वही होता है। और जो इसका आंसर है वो ये वाला है, क्या है, ये वाला है, डी नहीं होगा। मुझे पता है कि आप वो डेबोनेयर में आप एन ए आई आर देखते हैं डेबोनेयर में, ठीक है, लेकिन ये एस, ये क्या है, साउ, सॉवनीर, क्या है, सॉवनीर है, ठीक है, एस ओ यू साउ और विनीर, ऐसे याद रखिएगा, या S O you V E ये रखिए साव और नीर, ये याद रखिएगा। सॉवनीर इसका मतलब ये समझिए स्मृति चिन्ह, यानी कि मोमेंटो, सॉरी मेमेंटो, M E M E N T O, जो स्मृति, जैसे किसी से मुलाकात हुई, भेंट हुई, आपने कुछ दिया पहला गिफ्ट, उसको बोलते हैं सोविनियर बोलते हैं, ठीक है, याद रखिएगा। क्लियर हो गई बात? तो कैसे याद रखेंगे, एस ओ यू वी ई और एन आई आर, ठीक है। और spelling error में केवल, ठीक है, आर के शर्मा <laughs> थैंक यू। ये बात ध्यान रखिएगा बेटा कि spelling error खाली प्रैक्टिस करके ही आप बेहतर कर सकते हैं, ठीक है। और साढ़े बारह बजे का अलार्म लगा लीजिए सभी लोग अपने मोबाइल में। मंडे टू सैटरडे क्लास आपको डेली साढ़े बारह बजे मिलती है, अलार्म लगा लीजिए बिल्कुल, ठीक है, यदि आप मिस नहीं करना चाहते हैं। अब बताइए इसका क्या होगी स्पेलिंग, बताइए, ठीक है। चलिए बताएं क्या होने वाला है, आंसर दीजिए क्या होगा इसमें। देखिए बहुत, मैं एक चीज़ मैंने एक चीज़ चेक की, इस मीनिंग में थोड़ा सा विवाद भी हो सकता है, क्योंकि मैं आपको एक चीज़ बताना चाह रहा था इस वाली मीनिंग में कि ट्रैंक्विलिटी की स्पेलिंग में एक चीज़ ये है कि डबल एल, पहली बात तो देखिए मैं आपको बताता हूँ, T R A N Q U I double L I T Y, ये वाली मीनिंग को प्रेफरेंस दिया जाता है क्योंकि ये यूके में चलती है, और आप कैम्ब्रिज, जो आपकी कैम्ब्रिज डिक्शनरी है वो इसको प्रिफर करती है, ऑक्सफोर्ड में भी इसको प्रेफर किया गया है, यूएस जो होता है यूएस वाली में ये चलती है ट्रैंक्विलिटी चलती है, ट्रैंक्विल डबल नहीं होता बल्कि एक एल मानते हैं वो लोग, ठीक है। तो ये इसमें बी वाला ऑप्शन सही माना जाएगा, ठीक है। ट्रैंक्विलिटी का मतलब शांति होता है। हम लोग भी काफ़ी दिनों से एक एल लिख रहे थे, बट मैंने इसको चेक किया, मुझे भी डाउट हुआ, क्रॉस चेक किया मैंने, तो कैम्ब्रिज डिक्शनरी या ऑक्सफोर्ड में भी इसको डबल एल माना गया है, ठीक है, डबल एल माना गया है। तो इसका मतलब होता है शांति, पीस, ठीक है। तो याद रखिएगा T R N Q U I ये होता है, फिर double L I T Y होता है। तो इसमें दो चीज़ें हैं, या तो इसका बी आंसर सही माना जाएगा और या फिर ये क्वेश्चन विवादित हो सकता है, और इससे तो कुछ नहीं हो सकता इस क्वेश्चन में, ठीक है। मैंने जितना क्रॉस चेक किया उसके अकॉर्डिंग मैं आपको यहाँ पर बता रहा हूँ। क्लियर हो गई बात? चलिए याद रखिएगा, so B will be the right option बेटा, ठीक है। बोनस नहीं है, नहीं इसमें बोनस नहीं है क्योंकि ये कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी का है और ये चूंकि ब्रिटेन में है तो ये मानी जाएगी, डबल एल माना जाएगा, ये बात ध्यान रखिएगा, ठीक है। बस बोनस वोनस नहीं मिलेगा आज कुछ भी, है ना। हाँ, मेहनत करने पर बोनस मिलता है। <laughs> इसमें क्या होगा बताइए, क्या होने वाला है बताइए, क्या है दे दे बोनस मार्क। राखी में देखिए मैं जहाँ मैंने बोला ना बेटा इसमें कि कैम्ब्रिज जो कि लंदन यूनिवर्सिटी की होती है, ऑक्सफोर्ड होती है, उसमें भी डबल एल भी माना गया, डबल एल को माना गया है।
अच्छा, आयोग वाले एक एल को मानते हैं, तो फिर इसको विवादित मान के चलिए आप लोग। मैंने जानबूझ के ये क्वेश्चन लिया, मैं लेना नहीं चाहता था, क्योंकि मैंने क्रॉस चेक किया उस नाते मैंने आपको ये बता दिया, ठीक है। बाकी हाँ, मैंने भी एक ही एल पढ़ा है शिवम, लेकिन बुक में देख करके मैंने ये देखा है, ठीक है। हाँ, इंडिया की गवर्नमेंट जो होगी वो ब्रिटिश को ही फॉलो करेगी। इसमें क्या होगा, ए आंसर कर रहे हैं बहुत लोग, तो इसमें जितने लोगों ने ए आंसर किया है बिल्कुल सही है, क्योंकि इसमें मैंने कहा था टायरा, टायरा बोल दीजिए, ठीक है, या आप एक काम कीजिए टायरा, इसमें एक और एन लगा दे, टायरन बोल दे, टायरन और नाइज, टायरन नाइज बोल दीजिए, टायरन नाइज, ठीक है, टायरन नाइज बोल दीजिए, टायरन नाइज, टायरन नाइज याद रखिएगा। ये और ये सेम है तो कोई बात नहीं, वैसे भी गलत है, सेम बने रहने दीजिए, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। लेकिन ये वाला आपका सही है, टायरन नाइज। इसका मतलब होता है अत्याचार करना, क्या, क्रुएलिटी, ठीक है। हाँ बिल्कुल हुमैरा, बिल्कुल ठीक है। वो देखिए हुमैरा भी बता रही है कि ऑक्सफोर्ड में भी डबल एल है, तो अत्याचार है, ठीक है। तो आप लोग डबल एल को ही मानिएगा। सर जी इस मंथ का मौसम बहुत सुहाना है, अच्छा चलिए अवधेश कुमार बिल्कुल ठीक है, बात समझ में आ गई, तो याद रखिएगा। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है बेटा, नेक्स्ट क्वेश्चन है, इसका बताइए क्या होने वाला स्पेलिंग बताएं। सर रंजीत सिंह में भी ये है, रंजीत सिंह में है तो आप एसपी बख्शी साहब की में देखिएगा बेटा, तो उसमें डबल एल दिया हुआ है, एसपी बख्शी साहब ने डबल एल माना, अब बताइए क्या करें। <laughs> ठीक है, एसपी बख्शी में डबल एल माना गया है। हाँ अगर अगर आपके एग्जाम में दोनों आ जाए तो डबल एल लगाइएगा। अब देखिए फिर आप इस पे अगर विवाद उठे ना तो फिर केस कर दीजिएगा, यही हो सकता है, कुछ नहीं हो सकता बेटा, ठीक है, फिर कोई कुछ नहीं कर सकता उसमें। चलिए इसमें क्या होगा बताइए। हाँ ट्वेंटी वन का बी आंसर कर रहे हैं, क्या आंसर कर रहे हैं, बी, वेरी गुड। जिन्होंने भी बी आंसर किया है कंपोजर वो सही है, सी ओ एम और P O, composer, S U R E, sure लिखा रहता है मतलब, ठीक है ना, कंपो हो गया और श्योर हो गया, पढ़ते क्या है कंपोजर। इसका मतलब होता है मेंटल स्टेबिलिटी, यानी कि मानसिक संतुलन होता है। क्या होता है, मानसिक संतुलन होता है, ठीक है, बात समझ में आ गई, याद रखिएगा। बाकी की स्पेलिंग गलत है, यू होता नहीं है, इसमें यू होगा नहीं, अब इसमें भी गलत ही है, ठीक है। So B will be the right option. Clear हो गई बात। चलिए यूथ की बुक में मित्री है, मतलब मित्री। चलिए इसमें क्या होगा बताइए। ऐसे डाउट वाले क्वेश्चंस आयोग नहीं पूछेगा अगर समझदारी दिखाएगा, ठीक है। बताइए क्या होगा इसमें, ये भी बहुत अच्छी मीनिंग है क्लेयरवुएंट, इसका क्या होगा बताएं, याद रखिएगा इंपॉर्टेंट है।
बोल सकते हैं इसको इंपॉर्टेंट मीनिंग। हाँ बिल्कुल बिल्कुल, पूछिए फ़ोन करके। <laughs> अब देखिए सी आंसर कर रहे हैं, बहुत लोग कह रहे हैं सर सी आंसर भी होगा, अलग अलग आंसर कर रहे हैं, बट सी वाले सही हैं, ठीक है। क्लियर होता है, C L A I, clear होता है, क्लियर वो ओरिएंट, ठीक है, ऐसे बना लीजिए, क्लियर वो येंट, clear C L A I है, क्लियर वो येंट, इसका मतलब होता है भविष्य वक्त, जो ठीक है, जो भविष्य बताता है, भविष्य वक्ता होता है उसको बोलते हैं फॉर्चून टेलर, ठीक है। वो कपड़ा सिलने वाला नहीं, जो फॉर्चून टेलर ये वाला T E double L E R, fortune teller, ठीक है। बात समझ में आ गई, याद रखिएगा C will be the right option. Clairvoyant बोलते हैं, इसका मतलब होता है भविष्य वक्ता, फॉर्चून टेलर। इसके बाद आपको आंसर देना है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री का क्या होगा बताइए। आप खुद भी फील कर रहे होंगे कि नई नई मीनिंग से बिल्कुल बहुत ढूंढ ढूंढ करके लाने में बहुत समय भी लगता है। चलिए, हाँ ज्योति, ऐसा होता है, और आयोग के भुक्तभोगी तो हम लोग भी हैं, हमने भी कई बार आयोग को भोगा है। ये तो मुकदमा लड़ो, पैसा खर्च करो, बर्बाद करो, समय बर्बाद करो, तब तो ठीक है, वरना आयोग की नौटंकी की वजह से बच्चों की बड़ी ज़िंदगी ख़राब हो जाती है, ठीक है। इसमें क्या होगा बताइए। चलिए बिल्कुल, शशिकांति राठौड़, आकांक्षा भटनागर, सुनील मौर्य, चलिए आंसर दीजिए सभी लोग, संजय, कल्पना। इसमें क्या होगा बताइए। इसका ट्वेंटी थ्री का डी आंसर कर रहे हैं, डिथरिंग है ना, बढ़िया आंसर कर रहे हैं, बढ़िया आंसर कर रहे हैं। डी आई टी एच फिर E R I N G, dithering यानी कि ठंड से कांपना। क्या होता है बेटा? ठंड से कांपना होता है। इसमें डी ई है तो गलत है, डी आई गलत है, डी ई गलत है, मतलब डी आई टी एच एक केवल एक ई होता है, इसमें डबल ई दिखा हुआ है तो गलत है, याद रखिएगा। डी आई टी एच और E R E R I N G, dithering है ना, ठंडे से कांप रहे हैं, डेथ के करीब हैं, बिल्कुल डेथ के करीब हैं, ठंड से कांप रहे हैं इतना ज़्यादा, ऐसे याद कर सकते हैं। चलिए ज्ञान प्रकाश बिल्कुल, दीपू, हाँ समझ में आ गई बात। अब आपको आंसर देना है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर का क्या होगा, राजेश कुमार डी, चलिए वेरी गुड, बताइए इसका क्या होगा, रेबल राज, चलिए रीना तोमर बिल्कुल, हम्म सभी बच्चे टाइम से आए कीजिए, साढ़े बारह बजे, ठीक है, हाँ हाँ बिल्कुल बिल्कुल रिया, हाँ ये वाला महजबीन बिल्कुल इमोजी से ही लगाई आपने, ठंड से कांपना। अब इसमें बताइए क्या होगा, <laughs> ये भी नई मीनिंग होगी आपके लिए। चलिए ट्वेंटी फोर का बहुत लोग ए कर रहे हैं, प्लेबियन कर रहे हैं, प्लेबियन नहीं, ये वाला नहीं होगा, इसकी नई मीनिंग है, नोट डाउन कर लीजिएगा। B will be the right option, P L E play, फिर बी, फिर I A N, play B I N, ठीक है, प्लेबियन, प्ले बी आई, ये याद रखिएगा स्पेलिंग में थोड़ा सा डिफरेंट है मीनिंग, लेकिन इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। इसका मतलब होता है लौकिक, ठीक है, यानी सांसारिक, वर्ल्डली, फिजिकल, वर्ल्डली जिसको आप बोलते हैं, क्या बोल सकते हैं, वर्ल्डली बोल सकते हैं, ठीक है। Plebeian, P L E B E I A N, याद रखिएगा, P L E B E I N, very important for exam, ठीक है। वैसे भी अजीब अजीब मीनिंग पूछता है आयोग भी। ये रहा आज का लास्ट क्वेश्चन, क्या होगा इसका बताएं। चलिए क्या होगा इसका लास्ट क्वेश्चन बताएं, इसका आंसर हम्म बहुत ही आसान है। चलिए बताइए बताइए बताइए। ट्वेंटी फाइव का आंसर, योगेंद्र गुड आफ्टरनून। चलिए आकांक्षा भटनागर ट्वेंटी फाइव का डी, बिल्कुल बिल्कुल, थैंक यू रिया। चलिए ट्वेंटी फाइव का डी बोल रहे हैं, बिल्कुल सही है। पी आर ई और C E D E N T S, precedents, ठीक है, उल्टा लिख दिया नहीं, सही तो था एस, ठीक है, प्रीसीडेंट्स याद रखिएगा, P R E C E D E N T S, इसका मतलब होता है उदाहरण होता है, क्या होता है, उदाहरण, एग्जाम्पल, याद रखिएगा, ठीक है। तो D will be the right option. जितना पढ़ाया जाए मन से बस आत्मसात करते रहिए, यही आपको परिणाम के रूप में मिलेगा जो कि आपकी सफलता होगी। तो आज सातवीं क्लास है, तो आंसर देना है कि क्वेश्चन नंबर फर्स्ट का क्या होगा, कौन सा स्पेलिंग करेक्ट है बता दीजिए। चलिए बताइए क्या होगा। <clears throat> हाँ शैलजा, चलिए प्रणाम। आ, आ, ज्योति, आ, शुभांगी, कहना, स्मिता, विशाखा, सना, चलिए आंसर दीजिए क्या होगा बताएं। <clears throat> ठीक है, हाँ बिल्कुल पढ़िए, मन लगा के पढ़िए। मैं एग्जाम ओरिएंटेड ही पढ़ा रहा हूँ, ऐसा नहीं कि बस वही चीज़ चल रहा है, एक ढिल्लर पकड़ के बैठे, नहीं, चेंज करता रहता हूँ, ठीक है, और यही चीज़ बढ़िया है। हाँ शशि, एल टी क्लास ऊपर से भी ऊपर है। <laughs> बिल्कुल राधा, इसीलिए मैंने सब कुछ सोच के करवा रहा हूँ, ऐसा नहीं कि अपना काम नहीं कि बस फॉर्मेलिटी नहीं करनी है ना। तो चलिए फर्स्ट का सी आंसर कर रहे हैं, कुछ लोग बी आंसर कर रहे हैं। तो <clears throat> अब होता है क्या है ना कि हमने अपने हिसाब से रटी होती मीनिंग, लेकिन जो मैं बोलूँगा उसको केयरफुली सुनेंगे तो आपके बहुत काम आएगा। तो बहुत लोग ए आंसर कर रहे हैं, बहुत लोग सी कर रहे हैं, जितने लोग सी हैं वो बिल्कुल सही हैं। देखिए नार्सिसिस्ट आपने पढ़ा है कि नार्सिसिस्ट का मतलब होता है सेल्फ लव, यानी कि अपने आप से प्यार करना, है ना। तो उसकी स्पेलिंग में क्या होता है, नार हो गया, नार हो गया, फिर ठीक है एन ए। देखिए spelling error को याद करने का एक सबसे बेहतरीन तरीका यह है कि आप <clears throat> बच्चों की तरह प्रोनाउंसिएशन करें, बच्चों की तरह। जैसे बच्चे होते तो कैसे पढ़ते, सोचिए कैसे पढ़ते, वैसे पढ़िए आपको याद रहेगा। तो नारसी तो आपने पढ़ लिया नारसी, और सिस्ट में डबल एस आई एस टी बोलिएगा, डबल एस आई मतलब डबल एस आई एस टी होता है, याद रखिएगा नार्सिसिस्ट है ना। बहुत लोग सोचते हैं नार्सिसिस्ट ऐसे हो जाएगा, नहीं, N A R C I double S I T, narcissist का मतलब होता है आत्म प्रेम होता है, ये बात ध्यान रखिएगा। Very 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 important meaning, ठीक है। एग्जाम में ये पूछी भी जा चुकी है, आ, आपसे आगे एग्जाम में भी पूछी जा सकती है, कोई बड़ी बात नहीं है। <clears throat> ठीक है, बात समझ में आ गया? बिल्कुल बिल्कुल अंकिता, ठीक है, जो मैंने पढ़ा दिया है वो सही है, ढूंढने से भी नहीं मिलेगा कहीं पर। <laughs> फ्लैंडरर की स्पेलिंग क्या होगी बताइए, चलिए। <clears throat> ठीक है, यस, राधे राधे हेल्पी शर्मा, अर्चना त्रिपाठी, पियाली, अन, अन्नपूर्णा और हम्म और रमेंद्र, बिल्कुल। चलिए आंसर दे, मानसी सिंह, पूनम सिंह, हाँ, कुसुम गंगवार, चलिए पारुल धीमन, अच्छा धारीवाल, <laughs> वो आशु धीमन है। <laughs> चलिए आंसर दीजिए क्या होगा। और जैसे मैं शब्दों को तोड़ता हूँ, कोशिश कीजिए आप भी वैसा ही तोड़ें, क्योंकि मेरे शब्द तोड़ने पे हमेशा कोई ना कोई मीनिंग निकल के ज़रूर आता है, है ना। ऐसा नहीं कुछ भी तोड़ दिया, ये गलती नहीं करना है। चलिए इसमें डी आंसर कर रहे हैं, बहुत लोग बोल रहे हैं सर जी डी होगा। जो लोग मीनिंग लिख करके भेजते हैं ना, वो गूगल से निकाल के भेजते हैं, मेरा ऐसा मानना है। तो आप लोग ना ऑप्शन बताइएगा, मीनिंग लिख के मत बताइएगा, ठीक है। तो बहुत लोग डी आंसर कर रहे हैं, तो फ्लैंडर के जो जिन्होंने डी आंसर किया वो बिल्कुल सही है। <clears throat> ठीक है। फ्लैंडर की स्पेलिंग होती है philander, P H I L A N D E R. देखिए ये तो होती ही है फ्लैंडर, और फ्लैंडरर बनाने के लिए आपको पता है कि आपको ई आर और लगाना पड़ता है, तो वो बन जाता है फ्लैंडरर, ठीक है। तो याद रखिएगा इसमें ई नहीं होता, लैंड नहीं होता, याद रखिए एल ई एन डी ये नहीं होता, गलत है। और इसमें लिखा हुआ है L A N D R E R, ये गलत है, आपको पता है कि ऐसा नहीं होता है, ठीक है। तो ये शब्दों को तोड़ना कैसे, फ्लैंडर बना दीजिए, पहले पहले बना दीजिए फ्लैंडर बना दीजिए, इसके बाद में आपको ई आर और जोड़ देना है, क्योंकि कंफ्यूजन इसी में होता है लास्ट में, ऐसे आर ई मतलब ई आर ई ई कर देगा या कुछ और कर देगा। So D will be the right option. और इसका मतलब होता है फ्लैंडर का मतलब होता है यूक्सोरियस, यानी कि पत्नी प्रेमी जो होता है, ये आप इसको ये बोलिए स्त्री प्रेमी बोलिए, क्या बोलिए, स्त्री प्रेमी बोलिए, ठीक है, स्त्री प्रेमी है ना, छिछोरा टाइप का व्यक्ति है।
बस देखा नहीं कि प्यार हो गया। कितने लोगों से पहली नज़र का प्यार हुआ होगा पता नहीं, वो वाले व्यक्ति। <laughs> ठीक है, बस वो सबको देख के यही बोलते हैं कि मुझे तुमसे पहली नज़र में प्यार हो गया, है ना। <clears throat> हाँ, जो लोग बिल्कुल बिल्कुल जो लोग गूगल का सहारा लेकर के आंसर करेंगे ना, वो वाकई में अपने एग्जाम के साथ खेल रहे हैं, ये बात जान लीजिएगा। पूरी ऑनेस्टी के साथ आंसर दीजिएगा, पूरी ऑनेस्टी के साथ में। चलिए, गुड आफ्टरनून रमाकांत रिंकल, इसका क्या होगा बताइए, बताइए क्या होगा। <clears throat> हाँ बिल्कुल, वुमेन लवर, यस यस रमेंद्र। चलिए श्रवेश कुमारी, हाँ, और फटाफट लाइक शेयर जरूर करिए, ये तो आपकी परम कर्तव्य है कि आप तुरंत वीडियो को शेयर और लाइक कर दिया कीजिए, अपने अपने स्टेटस में लगा दिया कीजिए, बहुत अच्छे बच्चों की तरह, है ना। थोड़ा सा सपोर्ट सपोर्ट लगता है, हम जब बाद में देखते हैं अरे इस वीडियो में इतने लाइक मिले तो अच्छा लगता है, फीलिंग अच्छी आती है, बाकी उसका कोई बहुत बड़ा बेनिफिट नहीं है बेटा, ठीक है। चलिए इसमें बी आंसर कर रहे हैं, बहुत लोग ए भी कर रहे हैं, तो देखिए A B A B B, लेकिन बी वालों की संख्या ज़्यादा है, तो यदि अब बी वालों की संख्या ज़्यादा है तो अच्छा आंसर कर रहे हैं आप लोग, ठीक है। जितने लोग बी आंसर कर रहे हैं बिल्कुल सही है। तो याद कैसे रखना है, पहली बात तो इसको ब्लास पढ़िए, ब्लास है ना, ब्लास पढ़िए, ब्लास और फेमी, ऐसे अलग अलग पढ़िए, ब्लास फेमी। कभी जो लोग ए लगा रहे ब्लेस फेमी, तो ब्लेस मत पढ़िए, क्या पढ़ेंगे ब्लास फेमी, है ना। भले आप प्रोनाउंसिएशन कुछ भी हो, लेकिन एग्जाम में तो नंबर चाहिए हमें एनी हाउ, तो आपको बोलना है ब्लास फेमी, ब्लास फेमी, दिमाग रखिए blasphemy, B L A S P H E M Y, blasphemy मतलब होता है, आपको बता दूं कि इसका मतलब होता है ईश निंदा होता है। क्या होता है, ईश निंदा, यानी ईश्वर की निंदा, ठीक है। तो B will be the right option यहाँ पर हो जाएगा, ना तो ब्लेस, ना ब्लिस, ना ब्लेस, ये ब्लास्फेमी, ठीक है। चलिए, हाँ बिल्कुल आलोक कह रहे हैं सब लोग लाइक कर दीजिए, लाइक कर दीजिए, ढाई ढाई सौ लोग देखते हैं तो सबका भला होना चाहिए, है ना, जितने बच्चे हैं। इसका क्या होगा बताइए, ये ग्यारह नंबर की आती है बेटा, ग्यारह नंबर की, है ना, ये तो नैया पाल लगा देगी या डुबो देगी, ठीक है। और कई बच्चे डिमांड करते रहते हैं ना कि सर spelling error कहाँ से सीखे, कहाँ से पढ़ें, मैं इतनी करवा दूंगा कि आपके लिए मोर देन एनफ हो जाएगी। बिल्कुल। चलिए संगीता, हाँ कीर्ति और रुद्राक्षी और रोशनी, सुनिधि, उमा, हाँ चलिए मैजबीन और प्रज्ञा, हम्म चलिए, हाँ हाँ बिल्कुल अल्पी, रीता सिंह, साक्षी, विशाखा, क्या होगा इसमें बताइए। फोर का आ, साक्षी ने किया सर बी आंसर होगा। एनीबडी एल्स? चलिए इसमें बहुत लोग सी आंसर कर रहे हैं, बहुत लोग बी भी कर रहे थे अभी बीच में, बी भी कर रहे हैं, क्षमा बी कर रही हैं, बहुत लोग सी कर रहे हैं। तो कोई कंफ्यूजन है तो क्लियर कीजिए अभी फटाफट। सी सी सी, जितने लोग सी आंसर कर रहे हैं वो बिल्कुल सही है, क्योंकि कॉरिगेबल मैंने आपको पढ़ाया है, मैंने कहा कॉरिगेबल जिसको सुधारा जा सकता है और इनकॉरिगेबल जो जिसको आप सुधार नहीं सकते हैं, है ना। तो कॉरिगेबल यानी C O double R आई कॉरी और गिबिल, गिबिल पढ़िए, गिबिल, कॉरी गिबिल। अगर आप कॉरिगिबिल बोलेंगे, कॉरिगिबिल गिबिल बोलेंगे तो आपको लगेगा कि अरे जी बी एल ई होगा, लेकिन नहीं, कॉरिगिबिल ऐसे पढ़िए, कॉरिगिबिल। कॉरिगिबिल का मतलब होता है सुधार योग्य होता है, जिसको आप सुधार सकते हैं, ठीक कर सकते हैं। ठीक है, बात समझ में आ गई है बेटा? बिल्कुल अंकिता पांडे थैंक यू, समझ में आ गया ना, याद रखिएगा। और इनकॉरिगिबल जिसको सुधारा नहीं जा सकता, तो ये C will be the right option. ठीक है, याद क्या रखना है कि डबल आर होता है, कॉर्री गिबिल, कॉर्री गिबिल, ऐसे पढ़िएगा याद हो जाएगा। ठीक है, इसके बाद आपको आंसर देना है क्वेश्चन नंबर फिफ्थ का क्या होगा बताइए। चलिए ठीक है, nvs में ये वर्ड आया था सर, हेमलता कह रहे, मैं बता तो रहा हूँ जिसने मेरी क्लासेस पढ़ी हैं वो किसी भी एग्जाम की Grammar को धुआं कर देंगे। एसएससी सीजीएल क्वालिफाई कर लिया भाई एक बच्चे ने इस Grammar, अ, मेरे Grammar को देख करके। अब आप सोच सकते हैं कितने बड़े लेवल का एग्जाम होता है एसएससी सीजीएल, है ना। चलिए बताइए क्या होगा। हाँ बिल्कुल, अ, पियाली, चलिए शशि, अर्चना, क्या होगा इसका आंसर बताइए। चलिए अंकिता, सनाया, प्रीति मित्तल, बहुत अच्छी मीनिंग है ये वाली। अब देखिए फाइव का कुछ लोग सी आंसर कर रहे हैं, कुछ लोग डी आंसर कर रहे हैं, कुछ लोग बी आंसर कर रहे हैं, बहुत लोग बी आंसर कर रहे हैं, बहुत लोग सी आंसर कर रहे हैं, बहुत लोग, कितना कंफ्यूजन हो रहा है ना। ऐसी मीनिंग ही एग्जाम में पूछी जाती है। तो आपको याद रखना है कि ये वाली स्पेलिंग बिल्कुल सही है, सॉवनीर। मैंने पढ़ाया है कि जो मेमोरी होती है ना, जो याद के लिए कोई चीज़ होती है, स्मृति होती है, उसको बोलते हैं सॉवनीर बोलते हैं। मैंने पढ़ाया था आपको स्पेलिंग एस ओ यू और वी ई और एन आई आर, है ना। साव, साव बोल दिए, एस ओ यू साव, वी वी ई वी और नीर एन आई आर, सावनीर। ठीक है, कभी कभी एन डबल ई आर लिख देता है तो इसमें कंफ्यूज नहीं होना है, बिल्कुल दिमाग में क्लियर रखना, साव वी नीर, है ना, साव वी नीर, N I R, N I R बोलती जाइए, S O U V E N I R, S O U V E N I R, souvenir मतलब होता है स्मृति होता है। ठीक है, जो याद के लिए होती है, यादगार, ठीक है, कोई स्मृति चिन्ह वगैरह, वो मतलब चिन्ह नहीं कहेंगे, स्मृति कहेंगे, याद। तो याद रखिएगा D will be the right option. ठीक है, बात समझ में आ गई। हाँ, मेमोरी ऑफ पास्ट क्लियर हो गया। हाँ चलिए बहुत बढ़िया। तो इसके बाद आपको आंसर देना है क्वेश्चन नंबर सिक्स का क्या होगा बताइए। चलिए, है ना, मीनिंग बहुत छोटी सी है लेकिन एग्जाम में आती हैं तो आती हुई मीनिंग भी गलत हो जाती है, है ना। उनके ऑप्शंस तो और ऐसे बनाए जाते हैं कि आप और ज़्यादा कंफ्यूज हो जाएंगे। मैं तो फिर भी रहम कर जाता हूँ <laughs> ठीक है, मैं तो रहम कर जाता हूँ ऑप्शन बनाने में, वो रहम नहीं करेंगे आप पर। ठीक है, चलिए, हाँ चलिए आंसर दीजिए क्या होगा। और दुख होने में वक्त ज़ाया मत कीजिएगा, खुशी से पढ़िएगा। ठीक है, काना, चलिए आ, बिल्कुल इसमें क्या कर रहे हैं बच्चे, बी सी, क्या होगा इसमें आंसर बताइए। सिक्स का ए आंसर किया है वंशलोचन ने। अच्छा चलिए, और भी लोग कर रहे हैं ए, अंकिता भी कर रही हैं, बहुत बच्चे कर रहे हैं सर ए होगा। कुछ लोग सी भी कर रहे हैं, है ना, कुछ लोग बी भी कर रहे हैं। देखिए कितनी गलतियां हो रही हैं। तो यदि एक भी बच्चा गलत कर रहा है तो मेरे लिए तो एक बच्चा कम हो गया एग्जाम में, वो मैं नहीं चाहता। एक चीज़ ध्यान रखना है आपको कि ग्रैनरी की स्पेलिंग जो होती है वो होती है G R A N A R Y होता है, ठीक है। देखिए याद कैसे रखेंगे, मैंने कहा जी आर ए एन ग्रेन और बाकी जो ए आर वाई होता है ना, तो ए आर वाई का मतलब होता है आलय, है ना, और ग्रेन माने हो गया अनाज, तो अनाज जहां रखा जाता है वो आलय, तो है ना। तो एक चीज तो कंफर्म हो गई कि हमेशा ए आर वाई आएगा, है ना, और ग्रेन में जी आर ए होगा, जी आर ई एन नहीं होता। ग्रेन की क्या होती है, जी आर ए एन लिखिएगा, ठीक है। वैसे होती तो G R A I N है, बट यहाँ पर चूंकि हमें बताना है कि अन्न अन्नालय के लिए, तो G R A N A R Y ये हो गया अन्नागार, क्या हो गया अन्नागार या अन्नालय, यानी कि ये वाला बिल्कुल सही है, ठीक है। क्लियर हो गई बात। A will be the right option, ये गलत है। होता क्या है ना कि हम लोग कॉन्सेप्ट पढ़ते रहते हैं और कॉन्सेप्ट पढ़ते पढ़ते ये छोटी छोटी चीज़ें जो इस वोकैब है, वन वर्ड है, ईडियम है, spelling error है, इनको मिस कर देते हैं और ये एग्जाम में फिर रुलाती हैं बहुत भयंकर तरीके से बच्चों को। मुझे पता है ना, क्योंकि मैं पढ़ा हूँ ना, मैं देखता हूँ कि बच्चे बहुत मतलब अंदर अंडर एस्टिमेट कर देते हैं इन चीज़ों को, तो नहीं करना, कतई नहीं करना है। बताइए इसका क्या होगा, बताइए। चलिए तो याद रखिए ग्रैनरी की spelling G R A N A R Y. चलिए, हाँ खलियान <laughs> चलिए क्या होगा इसका आंसर बताएं, ठीक है। बिल्कुल पूनम त्यागी, सनाया, हाँ दिवश्मिता। चलिए देखिए बच्चे, पता है जो पढ़ने वाला बच्चा होता है ना, वो ट्रैवल कर रहा होगा तो पढ़ रहा होगा, खाना बनाता है तो पढ़ रहा होता है, बच्चों को खिला रहा है तो भी पढ़ रहे हैं, वो होते हैं पढ़ने वाले, जिनको पढ़ने की ललक ज़्यादा है, है ना। हाँ बिल्कुल। चलिए गुड आफ्टरनून। हाँ सी आंसर कर रहे हैं बहुत, तो बोले सर सी हो पक्का, इतनी कठिन मीनिंग आप बता ले गए, बहुत अच्छी बात है। ये होगा मिनेजुरी। देखिए इसमें याद रखिएगा एम ई एन ए और जी ई आर आई ई, ठीक है। एक काम और कीजिएगा, मैं आपको चीज़ बता दूं कि यदि मेरा प्रोनाउंसिएशन गड़बड़ हो ना तो उसको माइंड मत कीजिए, क्योंकि मैंने याद करते करते अपने प्रोनाउंसिएशन को कुछ गड़बड़ कर लिया है, लेकिन इंपॉर्टेंट मीनिंग है ये वाली। मैंने कहा मीनेज, तो जैसे मैनेज होता है ना, manage M A N A G E, manage होता है वो, लेकिन ये क्या है, मीनेज है, मीनेज पढ़िए इसको, मीनेज, और इसके बाद में लगा दीजिए आर आई ई, क्या लगा दीजिए आर आई ई, तो मीनेज और री मतलब कि जैसे गांव, जैसे जानवरों को मैनेज किया जाता है ना, तो वो जगह कहलाती है मीनेजरी, ऐसे याद कर लीजिएगा, यानी कि वन्य पशुशाला।
वन्य पशुशाला, जहाँ पर बर्ड्स और आपके एनिमल्स को रखा जाता है, उसको बोलते हैं मीनेजरी, ऐसे याद रखिएगा, ठीक है। तो मिनेचरी मतलब कि वन्य पशुशाला, ठीक है, याद रखेंगे। चलिए बिल्कुल तरुण क्लियर हो गया। हाँ, इसके बाद आपको आंसर देना है क्वेश्चन नंबर, सर ये डिटेल में किसमें पढ़ाया है? नहीं कीर्ति, मैं इसकी वो spelling error की डिटेल की बात नहीं कर रहा हूँ, मैं एक बात कर रहा हूँ कि नाउन प्रोनाउन ये वाली चीज़ है, तो डिटेल क्लासेस होती हैं, पूरा रूल्स वाली क्लासेस जो होती हैं वो आप लोग पढ़ते हैं, उसमें तो अच्छा स्कोर कर रहे हैं, लेकिन ये चीज़ें आपको ले डूबती हैं, तो इनको अंडरस्टिमेट नहीं करना है, ये मैं कह रहा हूँ, ठीक है। इसमें क्या होगा बताइए, चलिए, ठीक है, हाँ चलिए, रितु चौधरी, अरुण, हम्म बिल्कुल, ओम, विदित। जो नए बच्चे हैं ना वो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, और मैंने पूरी Grammar पढ़ाई है जो है, तो आप उसको ज़रूर ज्वाइन कर लीजिए, पढ़ लीजिएगा अभी, ठीक है। थर्टी फर्स्ट दिसंबर तक वो फ्री हैं, उसके बाद फिर थोड़ा चार्ज लगेगा, है ना। चलिए, इसमें बी बिल्कुल कह रहे हैं बच्चे, कह रहे हैं गुरुजी देखिए इसमें बी डी सी सब आंसर आ गया। अब सोचिए कितना कर, इतनी आसान मीनिंग मैंने पढ़ाई भी है, मैंने पढ़ाई तो फ्ली साइड पढ़ाया था। फ्ली साइड का मतलब होता है पुत्र हत्या को बोलते हैं, क्या बोलते हैं? पुत्र हत्या को, है ना, पुत्र हत्या को क्या बोलते हैं? फ्ली साइड बोलते हैं, मतलब बच्चे को, ठीक है। मैंने इसको क्या बोला? फ्ली साइड, पुत्र हत्या। तो इसकी स्पेलिंग क्या है याद रखिएगा, एक एफ हो गया, एफ आई, और एक एल होता है फ्ली, और साइड होता है। बहुत बच्चे डबल एल लगा रहे हैं, बहुत बच्चे एक एल लगा रहे हैं, तो ये बात ध्यान रखिएगा। तो क्या होता है, फ्ली साइड की स्पेलिंग होती है F I L I C I D E, ये होता है, ठीक है। डबल एल होती है क्या? तो फिर मुझे लगता है अमेरिकन और उसमें मामला हो रहा है, मैंने चेक किया था तो ये फ्ली साइड इसमें ये दिखा रहा है, ठीक है। हाँ, पीडीएफ केवल पेड वालों को मिलेगी बेटा, पीडीएफ के लिए डिमांड नहीं कीजिए, क्योंकि पीडीएफ केवल पेड वाले, जिन्होंने खर्च किया उनको मिलेगा ना, आपको क्लासेस मिल रही हैं, ठीक है। तो ये होगा F I L I C I D E, filicide का मतलब होता है पुत्र हत्या होता है। मैंने पढ़ाया पेरीसाइड, मैट्रीसाइड, है ना, मैंने बहुत मैरिटीसाइड मैंने पढ़ाया, सोरोरीसाइड, मैंने बहुत सारे वर्ड आपको पढ़ाए हैं, तो याद कीजिएगा। फिलीसाइड, ठीक है, फिलीसाइड मतलब होता है, चलिए देवास्मिता, पुत्र हत्या, F I L I C I D E, side मतलब होता है हत्या, और एफ आई एल आई मतलब फिली मतलब पुत्र हो गया, ठीक है, ऐसे याद रख लीजिएगा। चलिए चलिए, तब ठीक है, तब ठीक है, हाँ एक ही एल होता है, मैंने भी पढ़ा है, एक ही एल होता है, ठीक है। इसके बाद आंसर दीजिए क्वेश्चन नंबर नाइन का क्या होगा बताइए। चलिए, मीनिंग आसान है लेकिन कर नहीं पा रहे हैं अभी, जब कोई प्रेशर नहीं है, है ना, एग्जाम होगा तो प्रेशर होगा वहां पे तो और भी ज्यादा, वहां तो पेट भी गुड़गुड़ाएगा सबका <laughs> है ना, एग्जाम में क्या होता है ना, पेट गुड़गुड़ाने लगता है किसी किसी का, ठीक है। चलिए ओके ओके रितु, आंसर दीजिए क्या होगा बताइए।
हाँ ठीक है, कोई बात नहीं, मुझे लगा कि फिर मैं दिमाग में आया कि नहीं F I L I C I D E यही वाली सही है। चलिए बी आंसर कर रहे हैं बच्चे, B B B B B, तो सब लोग बोल रहे हैं बी। इसमें तो गलती करेंगे नहीं, मैंने पढ़ाया भी है कि अस्सी डुअस मतलब होता है मेहनती, है ना, मेहनती। याद कैसे करवाया था मैंने? मैंने याद करवाया था कि अस्सी फिर डू और फिर अस। मैंने कहा था कि अस्सी डू मतलब हमारे लिए वो अस्सी काम कर सकता है, इतना मेहनती है, ऐसे मैंने आपको याद करवाया था। तो अस्सी डू अस, अस्सी डू अस यानी एसिडुअस का मतलब होता है मेहनती, यानी कि परिश्रमी, यानी लेबोरियस, हार्डवर्किंग, ये सारी चीजें हो गया, ठीक है। Industrious, B will be the right option, ठीक है, सब लोगों का सही है, ये वोकैब में मैंने पढ़ाया भी है, हाँ ठीक है। इसके बाद आंसर दीजिए क्वेश्चन नंबर टेन का क्या होगा बताइए। और पता है बहुत मीनिंग, पता है मीनिंग भले ही मैं थोड़ी सी पूछता हूँ, लेकिन इन मीनिंग को ढूंढने में बहुत वक्त ज़ाया होता है, बहुत समय बर्बाद होता है ढूंढने में। भाई मुझे दो घंटे लग गए बनाने में कि कौन सी मीनिंग पूछूं, कौन से एग्जाम में आ सकती है, किसमें कंफ्यूजन हो सकता है, इसको खोजने में बहुत टाइम लगता है। पाँच मिनट में एक मीनिंग मिलती है मुश्किल से। कोई बात नहीं इंदिरा, नो इशू। चलिए शैलजा, हाँ नीतू और आदर्श सुमन, क्या होगा बताइए। टेन का ए आंसर कर रहे हैं, बोल रहे हैं गुरुजी टेन का ए आंसर, पक्का श्योर है? बता दीजिएगा, श्योरिटी रखिएगा अपने आंसर पे, ठीक है। ए ए ए कर रहे हैं, कुछ लोग बी भी कर रहे हैं, देखिए इसमें सी भी कर रहे हैं, तो ये वाला बिल्कुल सही है, ठीक है। कौन, देखिए याद कैसे करेंगे इसको, पढ़िए, कौन सी मत पढ़िए, कौन सी पढ़ेंगे तो आप आई लगा देंगे या फिर ई लगा देंगे, मामला बिगड़ जाएगा। आपको पढ़ना है कॉन्स पिकस पढ़ना है, कॉन्स और पिकस, है ना, यार कॉन्स पिकस, कॉन्स पीकू और अस, ठीक, कॉन्स पिकस। तो क्योंकि देखिए एक बात समझ लीजिए कि यू हट नहीं सकता, है ना, पिकू याद रखिए, कॉन्स पिकुअस, ठीक है, ऐसे याद रखिए, कॉन्स पिकुअस, ऐसे पढ़ लीजिए, याद होना चाहिए बस। कॉन्स्पिकुअस मतलब होता है, कॉन्स्पिकस मतलब होता है विशिष्ट, यानी कि स्पेशल, ठीक है। चलिए बात समझ में आ गई। हाँ प्रज्ञा थैंक यू, आ, मुझे भी थैंक यू बोलना चाहिए क्योंकि आप लोग ना, ये आप लोगों की ही वजह से ऐसा हो पाता है कि मैं इतना कर पा रहा हूँ आप लोगों के लिए, है ना, just because of your support. हम आज सैटरडे है, छुट्टी है, किस बात की छुट्टी है? आंसर दीजिए क्या होगा बताइए। जितनी मैंने spelling error करवाई है इनको रट डालिएगा, कुछ भी करके रट डालीजिएगा। और देखिएगा अभी एक बच्चे ने बोला ना सर nvs में आई है, जबकि मैंने nvs के पेपर भी नहीं देखा, लेकिन मैं पता है कि पढ़ाता हुआ हूँ तो वो आएगा एग्जाम में, है ना। और ईश्वर करे आए, प्रभु सामने विराजमान है। <laughs> चलिए तो ए आंसर कर रहे हैं, बहुत अच्छी बात। जितने लोग ए आंसर कर रहे हैं, बहुत लोग ए आंसर कर रहे हैं, बिल्कुल सही है। आपको लिखना है ट्रैंग, और ट्रैंक के बाद में याद रखिएगा क्यू यू आई है, Q U I L I T Y, tranquillity पढ़िए इसको, बिल्कुल पढ़िए इसे, ट्रैंक्विलिटी है ना, ट्रैंक्विलिटी ऐसे ट्रैंक्विलिटी, ट्रैंक्विलिटी यानी कि Q U I L I T Y, इसी में कंफ्यूजन होता है बस। और यहाँ पर ट्रांक पढ़िए, ट्रैंक नहीं पढ़ लीजिएगा ना, वरना आप टी आर ई मानने लग जाएंगे। ट्रांक, टी आर ए एन के, ट्रांक्विलिटी है ना, ट्रांक्विलिटी का मतलब होता है शांति। क्या होता है? शांति होता है, ये बात ध्यान रखिएगा। पढ़ाया मैंने कई बार, पीस, शांति, ठीक है। A will be the right option. Tranquillity देखिए ई नहीं होगा, यहाँ पर भी ई नहीं होगा, यहाँ पर ए नहीं होगा, ठीक है। सनाया कह रही है कि सर अपनी तरह मेहनती टीचर लिटरेचर के लिए भी ले आओ तो नैया पार हो जाएगी। मैं ले तो आऊँ, बट पहले मुझे भी विश्वास हो कि वो मेहनती टीचर है कि नहीं है, है ना। क्योंकि टीचर ले आना और अपने देखिए बहुत इंस्टीट्यूट वाले टीचर उठाते हैं, दस दिन पढ़ाते हैं भगा देते हैं, क्योंकि उनको लगता है कि अरे हमारे इंस्टीट्यूट की बेइज्जती होने लग गई है। तो इसके लिए मुझे समय चाहिए, है ना, जांच पर रखना पड़ेगा मुझे, उसके बाद मैं रखूँगा। तो नेक्स्ट सेशन से मैं कोशिश करूँगा कि कोई टीचर मिल जाए बढ़िया, तो देखता हूँ फिर मैं, ठीक है। हाँ, लेकिन आप लोग फीस तो देते नहीं हैं ज़्यादा, उसमें तो फिर आप लोग नाक नुकुर करते हैं, मैं कहाँ से टीचर ले आऊँगा बताइए। अच्छा <laughs> उसको तो भी तो फीस देनी पड़ेगी, सैलरी देनी पड़ेगी, हैं, कहाँ से लाऊंगा मैं सैलरी। चलिए बताइए क्या होगा। बी आंसर कर रहे हैं, बी। बहुत बच्चे बोले गुरुजी बी होगा, है ना, बी होगा। आलोक चलिए thank you, B B B कर रहे हैं, क्या बात है। तो देखिए इसमें पता है आपको कि ईल होता है। सबसे पहली बात तो ये याद रखना है कि जब एलुसी डेट पढ़ते हैं ना, इलूसी डेट ऐसे पढ़िए, ई एल यू, इलू, वो वाला इलू नहीं है ना, इलू का मतलब I love you वाला नहीं है, ई एल यू इलूसी और फिर डेट है ना, ठीक है। हाँ, ई जो है ना वो लूसी की डेट है। किसकी डेट है? लूसी की। ई है जो है वो लूसी की डेट है ना। ई लू ई देखिए मैंने कहा ये क्या है, फोर्टीन फरवरी, क्या है भैया? ई लूसी की डेट है, ई लूसी की डेट है, है इस दिन ई, ईलू ईलू होता है, ठीक है। B will be the right option, ऐसे याद रखिएगा, जीवन में नहीं भूलेगा, ठीक है। बात समझ में आ गई? चलिए महज बिन सुधर जाइए। <laughs> इसके बाद क्या होगा बताइए। चलिए अलग से फी देंगे सर, संजय कह रहे हैं अलग से फी देंगे, अच्छा हाँ चलिए आप प्रमोद कुमार <laughs> थैंक यू सर एक मंथ की सैलरी आपकी होगी। देखते हैं देखते हैं कितने, जितने जितने लोग बोले हैं ना, इनको इनको पब्लिक क्लास में आके लताड़ेंगे। अगर जितने बोले हैं कि गुरुजी नौकरी मिली तो पहली सैलरी, उस सैलरी को मैं अपने पास नहीं रखूंगा, उससे गरीबों का भला करूंगा। मुझे नहीं चाहिए किसी का पैसा एक रुपये <laughs> ठीक है, लेकिन देखते हैं कितने लोग क्या कहते हैं, कितना पूरा करते हैं। बताइए क्या होगा। हाँ बिल्कुल रमेंद्र, चलिए दिव्या, तृप्ति, हाँ शत्रुघ्न, अन्नपूर्णा, चलिए पीएन गेमर, पार्थ, आशा, नहीं आस्था है, अच्छा राघव, बी आंसर कर रहे हैं कुछ लोग। ये देखिए इसमें गलत हो गया, बी ए सी डी सब आंसर आ रहा है इसमें, तो बहुत अच्छी मीनिंग है, याद रखिएगा। फ्रेंजाइड होता है, फ्रेन एफ आर ई एन और Z I E D, फ्रेंजाइड का मतलब होता है क्रोधित है, है ना, यानी कि फ्यूरी, यानी कि रेज, यानी कि रैथ, है ना, एंगर। पढ़ाया मैंने सब कुछ, सब कुछ पढ़ाया मैंने, ध्यान रखिएगा। फ्रेंजाइड नहीं पढ़ाया तो लिख लीजिएगा, फ्रेंजाइड का मतलब होता है क्रोधित होता है, याद रखिएगा, ठीक है। तो यहाँ पर आएगा A will be the right option. क्या होगा? A will be the right option. ये दुबे जी क्या है, बाय बाय लगाए हैं, ठीक है, यहाँ A will be the right option हो जाएगा। क्लियर होगी बात? चलिए very good. Frenzied, F R E N, frenzied है ना, इट्स लाइक फ्रेंच फ्राइड। <laughs> क्या होगा इसका आंसर बताइए। चलिए, है ना, मजा आ रहा है थोड़ा, पता मोटिवेशन बहुत जरूरी है, अंदर से अपने आप को मोटिवेट करते रहा करिए, धक्का मारते रहा कीजिए, धक्का मारते रहा कीजिए, है ना, कि मुझे बिल्कुल अपनी लाइफ में आगे बढ़ना करना है यार, आज नहीं करेंगे तो कब करेंगे, यही मौका है कुछ कर दिखाने का, है ना, यही मौका है अपनी ज़िंदगी को बेहतर बनाने का, अपने आप को पुश करते रहा कीजिए, है ना। लिख लीजिए, दीवारों में चिपका लीजिए, है कि जब तक ध्येय न पूरा होगा तब तक कलम की गति न रुकेगी, और आज कहे चाहे जो दुनिया, कल को बिना झुके न रहेगी। इतनी दृढ़ निश्चय होना चाहिए मन में। चलिए बताइए क्या होगा इसमें। तो इसमें बहुत लोग बोले गुरुजी सी, जितने लोग सी आंसर कर रहे हैं वो बिल्कुल सही है, बाकी गलत है, ठीक है। देखिए सफरेज होता है एस यू डबल एफ और फिर R A G E, S U double F R A G E, है ना, सफ और रेज, रेज माने गुस्सा होता है वैसे तो, पर कोई बात नहीं। यहाँ पे क्या है, सफ रेज यानी कि मताधिकार, है ना, मताधिकार, ठीक है, जो मत करने का अधिकार होता है उसको बोलते हैं मताधिकार। सफरेज, डबल एफ होता है, याद रखिएगा, सफर नहीं लगाना है, ठीक है, सफर नहीं लगाना, बल्कि सफरेज, एस यू डबल एफ, सफ और रेज मतलब होता है मताधिकार। बहुत अच्छी मीनिंग है, इसको लिखते चलिएगा, ठीक है, सफरेज मताधिकार, C will be the right option.
इसके बाद आपको आंसर करना है क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन का क्या होगा बताइए। चलिए रमाकांत मैं कहाँ से ले आऊँ बताइए, लिटरेचर का प्रैक्टिस बैच में कैसे ले आऊँ? मैं लिटरेचर अगर पूछने लग गया तो फिर मैं उसको एक्सप्लेन नहीं कर पाऊंगा बहुत ज़्यादा, तो आपको फ़ायदा नहीं होगा, है ना। टीचर मैं रख नहीं सकता, मेरे पास इतना बजट नहीं है, पता है एडवांस बजट होना चाहिए, क्योंकि टीचर रखती तो आप मुझे पे तो कर नहीं देंगे। जब मैं उस टीचर से चार छः महीने पढ़वाऊंगा बिना किसी आपसे कुछ लिए, तब आप विश्वास करेंगे कि हाँ इनका टीचर अच्छा है, है ना। तो ऐसे तो कुछ हो नहीं सकता है। और जो चार्ज लगाते हैं तो आप लोग बोलते हैं ना गुरुजी बहुत ज़्यादा है, बहुत ज़्यादा है, तो मेरे पास उतना है भी नहीं है, मैं आपको सही बताऊं बात, छुपाता कुछ भी नहीं हूँ ना। जो लोग चार साल तीन साल पढ़ाते हैं, जब उनके पास बजट होता है तब वो टीचर ला पाते हैं। मुझे तो चार महीने नहीं हुए, पाँच महीना चल रहा है, ये पाँचवा महीना चल रहा है मुझे, है ना। चलिए इसमें क्या हुआ, डी आंसर कर रहे हैं, तो बहुत लोग जो डी आंसर कर रहे हैं बिल्कुल सही है। पायोनीर में क्या होता है, पी ई ओ, है ना, पायोनीर है, पायो जी पायो, तो पायोनीर हो गया पी आई ओ। तो इसको याद कैसे करेंगे, जो कंफ्यूजन होता है वो ये होता है कि पी ओ आई है कि पी आई ओ है। तो आप ये रखिएगा पीओ और नीर, नीर माने होता है जल और पीओ माने पीओ, तो याद रखिएगा पियो नीर, पियो नीर, जल पियो, जल पियो और अग्रदूत बन के रहो, आगे चलो एकदम, क्योंकि पायोनीर का मतलब होता है अग्रदूत होता है। तो याद कैसे करेंगे, पियो नीर, पियो नीर। जो लोग ए ऑप्शन चूज कर रहे थे वो इस ट्रिक को याद कर लीजिए, पियो नीर यानी कि जल पियो, अग्रदूत बन के रहो, यानी कि B will be the, B नहीं sorry, D will be the right option. ठीक है, हाँ ठीक है, हाँ वो गाना ना परारा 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 पायो <laughs> प्रेम रतन धन पायो, कैसा गाना, परर परर परर, हमें तो यही हंसी आती थी। इसके बाद आपको आंसर देना है क्वेश्चन नंबर सिक्स सिक्सटीन का क्या होगा बताइए। चलिए, है ना, हम्म चलिए आंसर कीजिए क्या होगा इसका बताइए। यह भी बहुत अच्छी मीनिंग है, इजी है, लेकिन देखिए कितना कंफ्यूजन क्रिएट करेगी बच्चों के। आ, रमेंद्र <laughs> बिल्कुल बिल्कुल ऐसा होगा एक दिन ज़रूर होगा, है ना। चलिए बताइए क्या होगा। बी बी आंसर करें सब लोग बी। देखिए बारबरस में क्या होता है कि पहली बात तो B A R B A R होता है, है ना। हम लोग गलती ये करते हैं कि B A R B E R समझ जाते हैं, तो ये याद रखिए कि B A R B A R होता है, बार बार, है ना, बार बार देखो, हजार बार देखो, और देखने की चीजें हैं।
है ना। तो याद रखिए B A R B R, barbar और बाकी अस, ठीक है। हाँ, बार बार वो हमको देख रहा है तो बड़ा असभ्य व्यक्ति है। कैसा व्यक्ति है? असभ्य व्यक्ति है। बारबरस मतलब होता है असभ्य या असभ्यता। तो B will be the right option, ठीक है, B will be the right option. 17 का आंसर दीजिए, क्या होगा बताइए, क्या होगा 17 का? गरिमा, चलिए गरिमा लवानिया, गुलशन, पार्थ, रीता, ऋतु, प्रवीण, महेश कुमार, रिम्पल, वर्तिका, महजबीन, रिंकल, विशाखा, विदित, राधा, आदर्श, शुभांगी, रमन, चलिए रितु, सर्वेश। अभी आंसर नहीं आया किसी का, बार बार दिन ये आए। अच्छा, पायो रे पायो रे पायो कहता है सर। अच्छा पायो रे पायो, अच्छा मैं ध्यान से कभी सुना नहीं ना। <laughs> चलिए मजाक कर रहा हूँ। डी बी डी बी अलग, डी बी डी अलग अलग आंसर कर रहे हैं। देखिए बी जो लोग कर रहे हैं तो ये बात ध्यान रखिए, gallant, G A double L A N T होता है, ठीक है, याद रखिएगा, G A double L A N T, gallant मतलब होता है वीर, यानी कि बहादुर व्यक्ति, ठीक है। डॉन्टलेस क्या होता है? D A U N T, dauntless, ठीक है, बोल्ड, करेजियस, फियरलेस, बहुत सारे वर्ड पढ़ाए बेटा। G A double L A N T, gallant का मतलब होता है वीर या बहादुर होता है, ठीक है, बात समझ में आ गई बिल्कुल। चलिए कुशवाहा साहब है, okay, D will be the right option. Answer दीजिए क्वेश्चन नंबर 18 का क्या होगा। ये भी पढ़ाया मैंने आपको, सारे वर्ड मैंने आपको पढ़ाए हैं जो इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम पर्पज से। बताइए। चलिए अब कल है संडे, संडे को रखेंगे छुट्टी क्योंकि मुझे जाना है। कहाँ पे जाना है बताता हूँ अभी, बहुत मज़ेदार किस्सा है वो भी, ठीक है। I am also gallant Mehzabeen. अच्छा चलिए <laughs> इसमें क्या होगा बताइए बेटा, इसका आंसर बताइए। डी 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 आंसर कर रहे हैं, डी है ना, कैमोफ्लॉज, ठीक है। इसका मतलब क्या होता है, जो लोग डी आंसर कर रहे हैं बिल्कुल सही है कि सी ए है ना, कैमाऊ, माऊ पढ़िए माऊ, और एफ एल ए जी ई ऐसे पढ़िए, ठीक है। याद करना, देखिए कुछ भी करिए, सी ए हो गया तो ये तो याद रखिएगा सी ए होता है, माऊ माऊ है ना, वो वाला म्याऊ म्याऊ वाला, माऊ और फ्लेज है ना, कै माऊ फ्लेज यानी कैमाफ्लॉज, इसका मतलब होता है छलाने वाला, जो छलावरण है ना, डिसीसिव जिसको बोलते हैं, है ना, धोखे देने वाला, इम्पोस्टर टाइप का, डिसीसिव टाइप का छलावरण, धोखा देने वाला जो माहौल होता है वो कैमाफ्लॉज, याद रखिएगा, ठीक है। हाँ माऊ माऊ, सी ए एम ओ यू, कमाऊ, कमाऊ फ्लेज, इसका क्या होगा बताइए। चलिए, हाँ डिस्गाइज करना, बिल्कुल बिल्कुल तृप्ति। इसका आंसर क्या होगा? वर्तिका, आशु, सुमन, सनाया, रुचि। चलिए बढ़िया, बताइए चलिए फटाफट। सर अपनी बारात में जा रहे हैं हम लोगों से बिना बताए मैं हस्बैंड करें। दैट लड़की <laughs> एकदम पागल ही है ये बिल्कुल। <laughs> अन्नपूर्णा रावत पार्ट्स ऑफ स्पीच पे क्वेश्चन हो चुके, दो सेशन तो लिए मैंने, देख तो लीजिए पहले उन्हें, है ना, फिर कभी ले लूंगा एक, एक और सेशन, ठीक है। सी सी आंसर कर रहे हैं। चलिए जितने लोगों ने सी आंसर किया है वो बोले गुरुजी सी वाला होगा, टॉर्मेंट होगा, बिल्कुल सही है। टी ओ आर और M E N T, torment का मतलब होता है यातना, है ना, टॉर और एम ई एन टी यातना, टॉर्मेंट मतलब होता है यातना। बहुत टारोगे तो बाद में यातना सहनी पड़ेगी। टॉर्मेंट यानी बहुत ज़्यादा अपनी पढ़ाई को टार देंगे आप, टारने मतलब तो पोस्टपोन करेंगे तो फिर आपको बाद में बड़ी यातना सहनी पड़ेगी, है ना, ऐसे याद रखिए टॉर्मेंट, ठीक है। C will be the right option. बात समझ में आ गई? चलिए वेरी गुड। जब मैं एमसीक्यूज करवाता हूँ वो वाले आ, कौन वाले, डिटेल वाले, तो बच्चे ढाई सौ होते हैं। spelling error में इतने बच्चे कम क्यों हैं, मैं ये जानना चाहता हूँ। प्रमोद कहें सर आप एक ब्लॉगिंग वाला चैनल बना लीजिए, हम आपको हर जगह देखना चाहते हैं। हाँ काश, मन तो बहुत करता है, लेकिन सोचता हूँ कि बच्चे क्या कहेंगे, गुरुजी कहाँ कहाँ आप लगे पड़े हैं। <laughs> चलिए थैंक यू शीला कुमारी आपके कॉम्प्लीमेंट के लिए। हाँ बी आंसर कर रहे हैं सर आपका बेटा है? नहीं मेरा बेटा कहाँ से आ गया, <laughs> वो मेरा भतीजा है। इसमें जितने लोग बी आंसर कर रहे हैं वो बिल्कुल सही कर रहे हैं। क्या कर रहे हैं? सही आंसर कर रहे हैं। मैंने पढ़ाया भी इन और एडी और Q, sorry Q U A T E, ठीक है, क्यू, तो इन एडिक्वेट ऐसे पढ़िए कि इन एडी, ए डी ई एडी और Q U A T E, last में आता है ए टी ई खाने वाला आता है, ठीक है। तो इन एडिक्वेट का मतलब क्या होता है? अपर्याप्त, ठीक है। बात समझ में आ गई? मैंने पढ़ाया एडिक्वेट मतलब पर्याप्त और इन एडिक्वेट मतलब अपर्याप्त। So B will be the right option. बाकी चलिए शुरू करते हैं आज का सेशन। ये रहा पहली मीनिंग आपकी स्क्रीन पर, फिक्स्ड इनकम पेड ईयरली क्या कहलाता है बताइए। चलिए सर जी आपके आते ही धूप आ गई, अरे वाह, हैं तूने तेन धूप लग गया वे मैं तो छाँव बन जाना, बड़ा गाना चल रहा है ये वाला, मुझे भी याद आ गया। ठीक है, चलिए शुरू करते हैं। ओके, प्रमोद, रीता, राकेश यादव, पारुल शर्मा, हाँ सुनीता, चलिए आंसर दीजिए। मेघा वत्स, गुड आफ्टरनून, शुभांगी, बिल्कुल। चलिए हम्म क्वेश्चन नंबर फर्स्ट का सी आंसर कर रहे हैं बच्चे, बोल रहे हैं गुरुजी सी होगा पक्का, कोई कंफ्यूजन नहीं और बेईमानी कोई नहीं करेगा, गूगल इंडिक वगैरह का यूज नहीं करना है, ठीक है, ईमानदारी से आंसर दीजिएगा वरना अपने पैरों को कुल्हाड़ी मारेंगे आप। देखिए एनुटी की स्पेलिंग होगी ये वाली, A double N U I T Y. Annuity का मतलब होता है वार्षिक, क्या होता है वार्षिकी, ठीक है, जो साल में पे की जाती है, जो फिक्स्ड इनकम होती है साल की, उसको बोलते हैं एनुटी। स्पेलिंग में अन्नू ही याद रखिएगा, अन्नू और इति, ठीक है, एनुटी डबल एन यूज करना है, ये बात ध्यान रखना, अन्नू बोलना है, अनु नहीं बोलना, अन्नू, ऐसे याद रखिए। एनुटी मतलब वार्षिकी। जिन्होंने भी सी आंसर दिया है एकदम पक्का है, बढ़िया है। और इसके बाद आपको आंसर देना है क्वेश्चन नंबर टू का क्या होगा बताइए। चलिए, which one is correctly spelled, क्या होगा इसका आंसर बताइए। चलिए चलिए, तो हाँ गलती करनी ही नहीं है, बिल्कुल कॉपी पेस्ट तो करना ही नहीं है, एकदम बढ़िया है ना, समझदारी दिखाइए। क्वेश्चन बनाने में बहुत टाइम लगता है। और बिल्कुल बिल्कुल रुद्राक्षी, ताहिरा, प्रियांशी यादव, मनोज कुमार, हाँ चलिए यहाँ पर एनुअल नहीं है, ठीक है, एनुटी है। चलिए देखिए एनुअल का मतलब होता है जो वर्ष में होने वाला होता है, एनुटी और एनुअल में फर्क है। एनुअल का मतलब है जो वर्ष में होता है और एनुटी है जो वर्ष में पे की जाती है। तो पेमेंट और वैसे कोई भी चीज़ होने में, जैसे कि एनुअल फंक्शन, ठीक है, तो ये एनुअल क्या होता है, ये एडजेक्टिव होता है बेटा, एडजेक्टिव होता है। और ये एनुटी क्या होती है, ये नाउन होती है, ठीक है, ये भी फर्क याद रखिएगा। टोक दिया तो बता दिया मैंने आपको। इसमें आंसर कर रहे हैं जितने लोग डी आंसर कर रहे हैं, कुछ सी भी कर रहे हैं, तो इसमें डी वाला बिल्कुल सही है। सेवरिटी, मैंने कहा S E V E R I T Y, देखिए सीवर होता है ना, S E V E R, फिर ई होता है ना स्पेलिंग में, तो इसमें हमने लास्ट में ई हटाया तो एस ई वी ई आर और ई हटाया, I T Y लगा दिया। सेवरिटी मतलब होता है तीक्ष्णता होती है, तीक्ष्णता या तीव्रता भी आप कह सकते हैं, सेवरिटी याद रखिएगा, ठीक है, बिल्कुल कंफ्यूज नहीं होना है। जैसे सेवर की स्पेलिंग होती है ना S E V E R E, ठीक है, ऐसे मैंने कहा इसमें एस ई वी ई आर और I T Y, severity मतलब होता है तीक्ष्णता या तीव्रता, ये बात ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो D will be the right option. और ये भी डिफरेंसेस को याद रखिएगा जो मैंने बताया यहाँ साइड में। क्वेश्चन नंबर थ्री का आंसर दीजिए, क्या होगा, which one is correctly spelled, क्या होगा इसका आंसर बताइए। चलिए बिल्कुल, तो इसको सीरियसली लीजिए, ठीक है। जितने भी पढ़ने वाले स्टूडेंट हैं, अगर आप सिलेक्शन को लेकर के बड़े सजग हैं, जागरूक हैं और आप नहीं चूकना चाहते हैं तो spelling error, वोकैब इनको नज़रअंदाज मत करिएगा। ये मैं बार बार बोलता हूँ क्योंकि मुझे पता है कि ले डूबेगा यही आपको, ठीक है। हाँ, तो बच के रहना है। चलिए इसका आंसर दीजिए, क्या होगा बताइए। रितु चौधरी, शिवानी पाठक, रिम्पल पियाली, हम्म, तेजी से कमेंट आ रहे हैं सभी के, ए ए ए ए आंसर कर रहे हैं, तो इसमें कोई कंफ्यूजन नहीं है। एबरेशन में मैंने कहा ए बी ई है ना, अबे, ठीक है, अबे। और आपको पता है कि राशन में डबल आर आएगा यहाँ पर, इतना तो आपको पता ही है, double R A T I O N, ठीक है, अबेर, या फिर अबेर कर दीजिए, कुछ भी कर दीजिए, अबेर राशन। सिर्फ तोड़ दीजिए शब्दों को, ऑटोमेटिक आपको इनके लेटर्स पता चल जाएंगे कहाँ पर क्या लगना है। अबेर राशन, बस बन गया अबेरेशन। अबरेशन मतलब पढ़ाया मैंने क्या होता है, सामान्य से विचलन, है ना, क्या होता है सामान्य से विचलन जिसको आप कहते हैं, ठीक है, याद रखिए, पतन भी कहते हैं, मैंने पढ़ाया आपको, ठीक है। हम्म, हाँ, अब राशन लो निकल लो, बिल्कुल A will be the right option. Clear हो गई बात, चलिए वेरी गुड। इसके बाद आपको आंसर देना है क्वेश्चन नंबर फोर का क्या होगा बताइए। चलिए, which one is correctly spelled, बताइए जरा, है ना। बहुत बढ़िया क्वेश्चंस हैं सारे, बहुत ढूंढ ढूंढ के बनाने पड़ते हैं क्योंकि मैंने बहुत सारी अलग अलग की है। मेरी कोशिश ये रहती है कि कोई मीनिंग रिपीट ना हो, नई नई मिले आपको, एक आध रिपीट हो भी सकती हैं क्योंकि रिवीजन भी ज़रूरी है। चलिए अभिषेक मिश्रा गुड मॉर्निंग, हाँ प्रमोद प्याली, चलिए लक्ष्मी प्रियांशी मांडवी, ओम बंशलोचन शत्रुघ्न, चलिए ओम नमो नमः, चलिए मनीषा। देखिए इसमें अलग अलग आंसर आ रहा है, कुछ लोग बी, कुछ लोग सी, कुछ लोग डी, अलग अलग आंसर कर रहे हैं, बट इसमें जो आंसर सही है वो बी वाला सही है, ठीक है, बी वाला सही है, ठीक है, क्या सही है, बी वाला। पढ़ाया भी मैंने आपको। देखिए सी ओ एम कंप्लेन होता है ना, कंप्लेन तो एन होता है ना, एन, कंप्लेन की स्पेलिंग क्या होती है, C O M P L A I N होता है, लेकिन यहाँ पर आपको एन को क्या करना है, हटा देना है और इसकी जगह पर लिख देना एस ए एन टी, ये लिख देना है। तो कंप्ले C O M P L A I, complain में से एन हटा दिया और लिख दिया कंप्ले और लिख दिया सेंट। तो कंप्ले सेंट का मतलब होता है मेहरबान। मेहरबान मतलब होता है कि जैसे कि हम कहते हैं कि अरे आज तुम हम पे बड़े मेहरबान हो, मतलब कि आज तुम्हारी बड़ी बात मान रहे हो, बड़े आज्ञाकारी बन रहे हो। तो इसका कंप्लेसेंट का मतलब आज्ञाकारी भी होता है, कंप्लेसेंट का मतलब मेहरबान होता है। यदि हम उर्दू या ये सब उर्दू या अरबी का फर्स्ट शब्द हो सकता है, ये ध्यान रखिएगा, ठीक है। ऐसे कभी गलती नहीं करेंगे, कंप्ले और सेंट याद रखिएगा बिल्कुल, B will be the right option.
गॉट इट, समझ में आ गई बात? चलिए ठीक है, जिनका आंसर सही है बढ़िया, अच्छी बात है रश्मि, वेरी गुड। इसके बाद आपको आंसर देना है क्वेश्चन नंबर फाइव का क्या होगा बताइए। चलिए <clears throat> इसमें क्या होगा बताएं, याद रखिएगा बहुत ज़रूरी, जिनसे गलतियां हो रही हैं ये समझ लीजिए, जो गलत कर रहे हैं ये मान के चलिए कि आप एग्जाम में एक एक नंबर कटा रहे हैं, ये बात ध्यान रखिएगा, पढ़िए उसी तरह से, ठीक है। हाँ चलिए बिल्कुल, मेहरबान कदरदान, तो आगे बाकी तो पता ही है ना। <laughs> चलिए बिल्कुल बिल्कुल, अब कभी गलत नहीं करेंगे, मुझे इतना पता है। यदि आप कंप्लेन को याद रखेंगे कभी गलत नहीं करेंगे स्पेलिंग को। डी आंसर कर रहे हैं, चलिए इसमें डी आंसर आ रहा है, ठीक है। सबको पता है, ये वाली मैंने पढ़ाया भी है कि एको और लड़े है ना, एकोलेट बोलते हैं, बट इसका मैंने तोड़ के कहा था एको लड़े, कि अगर एको नहीं लड़े तो फिर सम्मान कैसे मिलेगा। अरे आप युद्ध में उतरे हैं और यदि आप एको नहीं लड़े तो फिर सम्मान कैसे मिलेगा। तो एकोलेट का मतलब होता है सम्मान, यानी कि रेवरेंस होता है, रिगार्ड होता है, ठीक है। बहुत सारे वर्ड मैंने आपको पढ़ाए हैं। <clears throat> So D will be the right option, इसमें कोई गलती हो ही नहीं सकती, ठीक है ठीक है, बात समझ में आ गई। तो एकोलेट हो गया यहाँ पर, D will be the right option. चलिए सर आपका स्वेटर बहुत अच्छा लग रहा है। अच्छा ये ये, <laughs> ये मेरा तो आधी सारी चीज़ें तो मेरे गिफ्ट वाली चीज़ें रहती हैं। <laughs> क्वेश्चन नंबर सिक्स का आंसर दीजिए क्या होगा। चलिए ये हालांकि स्वेटर भी नहीं है, ये वूलन टी शर्ट है। मैं आज सिर्फ टी शर्ट पहन के बैठा हूँ क्योंकि मैं धूप लेकर के आया हूँ। आज मैंने भी ब्लैक पहना है। अच्छा हाँ सेम पिंच। <laughs> ठीक है चलिए इसमें क्या होगा बताइए, which one is correctly spelled. <laughs> चलिए इसका आंसर दीजिए क्या होगा। हाँ पियाली कह रही दो में गलतियां हैं, नहीं दो में नहीं बेटा, देखिए इसमें इसमें गलती कहाँ पर है, ये वाली में गल, ये वाला सही है आपका, ये वाला सही है। डिफरेंस में मैंने कहा था यदि D E F E R E N C E ये वाला होता है तो इसका मतलब होता है सम्मान, और एक होता है कि D I double F E R E N C E होता है, इसका मतलब होता है भिन्न। तो यदि आई लग रहा है तो आपको एफ लगा, डबल एफ लगाना है, और यदि ई लग रहा है तो आपको सिर्फ एक एफ लगाना है। और मीनिंग में एक एफ वाले में सम्मान होता है, दो एफ वाले में भिन्न होता है, ठीक है, ये बात ध्यान रखिएगा, ठीक है, याद रखिएगा। और रेवरेंस मैंने कहा, अभी अभी बताया मैंने रेवरेंस को कि रेवरेंस में ई होता है, ई एन सी ई होता है, रेवरेंस मतलब होता है सम्मान होता है, ठीक है, ये भी सम्मान होता है। रिसाइंड की स्पेलिंग में आपको पता है कि R E S C I N D होता है। रिसाइंड का मतलब होता है निरस्त करना होता है, क्या होता है, निरस्त करना होता है, मैंने आपको पढ़ाया है सुबह सुबह, ठीक है, बात समझ में आ गई।
सर आप क्या खा रहे हैं? मैं भी बता रहा हूँ क्या खा रहा हूँ। रिप्यूडाइट की स्पेलिंग में देखिएगा क्या है, स्पेलिंग यहाँ पर लिख लीजिएगा आर ई और P U D I A T E. Repudiate का मतलब होता है परित्याग करना होता है। क्या होता है? परित्याग करना होता है। रिपुडाइट का मतलब होता है परित्याग करना। और जो ये कह रहे हैं, क्या नाम है, राकेश कह रहे हैं सर आप क्या खा रहे हैं हमको दे दीजिए, मैं खा कुछ नहीं रहा हूँ, मेरे जीभ में कट गया है धोखे से, वो मैं खाना खाते समय मैंने अपनी ही जीभ काट ली है, तो मुझे बोलने में बड़ी दिक्कत हो रही है, तो मैं बोल रहा हूँ बस किसी तरह से, बस यूँ समझिए, है ना। और मैं खा कुछ नहीं रहा हूँ, जो खाना पीना था पहले निपट लिए हैं। तो इसमें क्या होगा, C will be the right option, ये करेक्ट है, तो याद रखिएगा। और रेपोडाइट का मतलब होता है परित्याग करना, ठीक है, ये बात ध्यान रखिएगा। चलिए चलिए बढ़िया रूमन, वेरी गुड। अब आपको आंसर देना है क्वेश्चन नंबर सेवन का आंसर दीजिए, क्या होगा बताइए। चलिए which one is correctly spelled, क्या होगा इसका आंसर बताएं। <clears throat> चलिए <laughs> ठीक है बिल्कुल। चलिए संजय, हाँ चलिए इसका आंसर दीजिए क्या होगा। गुड मॉर्निंग पिंटू कुमार, चलिए विजय भान, हम्म, साक्षी सिंह, राखी कुमारी, रीता बंशलोचन, आशमी सलीम, चलिए बा काफ़ी बच्चे हैं, हाँ निकल गया कमेंट सबके, ठीक है। चलिए कुछ लोग कह रहे हैं कि आपकी आवाज़ नहीं आ रही, अरे अपना वॉल्यूम भी तो बढ़ाइए। <laughs> चलिए इसमें जितने लोग डी आंसर कर रहे हैं बिल्कुल सही है। बी और फिर सीज में एस आई ई जी ई होता है। बी सीज का मतलब होता है घेरा डालना, क्या होता है? घेरा डालना, ठीक है। बिलीगर मैंने आपको पढ़ाया ना, B L E A, sorry B L E A G U E R, beleaguer पढ़ाया ना। बिलीगर मतलब ये होता है घेरा डालना होता है, तो बिसीज का मतलब भी घेरा डालना होता है, ना कि ये, ना कि ये। स्पेलिंग क्या होगी? B E S I E G E, besiege मतलब घेरा डालना होता है, ठीक है, बात समझ में आ गई। So D will be the right option. खूब पढ़ाया है, खूब दम लगा के पढ़ाया मैंने आपको, और जब एग्जाम के टाइम आएगा ना तो देखिएगा फिर मैराथन ही होंगे और कुछ नहीं होगा। सारे प्रैक्टिस सेशन का रिवीजन करवा डालूंगा मैराथन मैराथन बना करके, एक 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 हज़ार लोग लाइव होंगे उस समय, मुझे ऐसी पूरा विश्वास है, ठीक है। चलिए इसमें क्या होगा, इसका आंसर बताइए क्या होगा इसका आंसर। चलिए DMG good morning, good afternoon, DMG good afternoon, ये डीएमजी कौन है? <laughs> चलिए सर ए वाली बी करेक्ट है, नहीं ए वाली करेक्ट नहीं है, ठीक है, ए वाली करेक्ट नहीं है, गूगल में चेक कीजिएगा फिर बताइएगा। चलिए इसमें ए आंसर कर रहे हैं, ए आंसर कर रहे हैं आप लोग, तो जितने लोग ए आंसर कर रहे हैं बिल्कुल सही कर रहे हैं, सही कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं? बिल्कुल सही कर रहे हैं। तो सैक्रिलेज में S A C R I L E G E, sacrilege का मतलब होता है अपवित्रीकरण होता है। क्या होता है? अपवित्रीकरण होता है, ये बात ध्यान रखिएगा, ठीक है। Sacrilege, S A C R I L E G E, sacrilege का मतलब होता है अपवित्रीकरण, यानी कि जो होली चीजें, पवित्र वाली चीजें हैं, उनका अपमान करना, ठीक है। बी विल यानी ब्लास्फेमी, ईश निंदा आप कह सकते हैं। तो A will be the right option यहाँ पर हो जाएगा। चलिए ठीक है, इसके बाद आपको आंसर देना है क्वेश्चन नंबर नाइन का आंसर दीजिए, क्या होगा इसमें बताइए। चलिए चलिए, धर्मेंद्र मौर्य, साक्षी कामनी, धर्मेंद्र मौर्य जी आए हैं, ज्योति प्रदीप और मनीषा को गुड आफ्टरनून बोल रहे हैं, हमसे कोई वास्ता नहीं है उनका। <laughs> चलिए खैर ये तो मजाक है। <laughs> गीता, रिंकल, रिंकी, चलिए ठीक है, संजय अग्निहोत्री, हाँ लोग इसमें क्या कर रहे हैं आप लोग आंसर नाइन का बी आंसर आ रहा है। क्या आ रहा है नाइन का बी? पक्का कंफर्म है, कोई डाउट तो नहीं है, ठीक है। जो भी लोग, कुछ लोग सी भी कर रहे हैं, लेकिन देखिए जो लोग बी आंसर कर रहे हैं वो बिल्कुल सही हैं। मैंने पढ़ा है बी ई आर बर सर्क, सी ई आर के बसर्क, है ना, यानी कि अत्यधिक क्रोधित होना, अत्यधिक क्रोधित है ना, एकदम हाई टेम्पर हो जाना। बसर्क स्पेलिंग क्या है? बी और वही सार्क बन जाना, ऐसे याद करने के लिए ना, बी सार्क, सार्क बन गए बड़े से, ठीक है। तो बिसर्क का मतलब होता है अत्यधिक क्रोधित होना। B will be the right option, ठीक है, याद रखेंगे, एकदम पक्का है, बहुत बढ़िया। चलिए चलिए नीतू <laughs> क्वेश्चन नंबर आठ टेन का आंसर दीजिए, क्या होगा बताइए। चलिए हाँ बिल्कुल, लाइक शेयर जरूर करते रहा कीजिए, ये तो पुण्य का काम है भाई, है। गुरु का मान रखना विद्यार्थियों का परम कर्तव्य है और उसका परिणाम आपको आपकी सफलता के रूप में जरूर मिलेगा, है ना। सर हम खाना खाते हुए, चलिए दीपू बढ़िया, खाते पीते दुरुस्त रहिए। अरे नहीं सर, हम सब लोग भी साथ में पढ़ते हैं, डीएम भाई, मनीष जी और प्रदीप भाई। अच्छा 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 अच्छा। <laughs> चलिए प्रणाम। <laughs> अरे धर्मेंद्र <laughs> चलिए प्रणाम, नमस्कार। आंसर दीजिए फटाफट, क्या होगा क्वेश्चन नंबर टेन का। गुड आफ्टरनून इंदिरा गुप्ता। चलिए इसमें आंसर क्या कर रहे हैं आप? डी आंसर कर रहे हैं। तो बहुत सारे बच्चे जो डी कर रहे हैं बिल्कुल सही आंसर कर रहे हैं। इसमें क्या होगा? ए डबल पी, ठीक है, आप हो गए, फिर आर ए मतलब A R A T U S, ठीक है, आप हो गए, और एराटस बोल दीजिए। ये होते हैं मैकेनिकल जो इंस्ट्रूमेंट होते हैं ना, उनको बोलते हैं apparatus, A double P A, ठीक है, ये अप्पा रेटस कुछ भी बना लीजिए, लेकिन गलत मत कीजिएगा भैया बहनों, गलत मत कीजिएगा। D will be the right option, ठीक है। चलिए समझ में आ गई? हाँ बिल्कुल सुरभि चंचल, ठीक है, गुड आफ्टरनून चंचल। आंसर दीजिए क्वेश्चन नंबर इलेवन का क्या होगा बताइए। चलिए मुझे बोलते नहीं बन रहा है, मैं अजीब सी मेरी भाषा निकल रही, मुझे ऐसा लग रहा है मेरी जुबान तिरछी भाग रही है। <laughs> चलिए इसका आंसर दीजिए, क्या होगा बताइए। बिल्कुल हाँ, upper right S, yes Prachi, spelling plays very important role, yes. B answer कर रहे हैं बच्चे, कह रहे हैं सर बी बी बी, ठीक है, जितने लोग भी बी आंसर कर रहे हैं, कॉन्टीजेंसी बहुत बढ़िया आंसर कर रहे हैं, वेरी गुड प्रमोद। चलिए कॉन्टीजेंसी की spelling C O N T I N G E N C Y, contingency emergency जैसे सुनाई देता है, है ना, कॉन्टीजेंसी यानी कि आकस्मिकता, ठीक है, B will be the right option. गलती तो नहीं कर रहे हैं ना सब लोग, सही कर रहे हैं ना? कुछ लोग ए भी कर रहे हैं। चलिए प्रतीक्षा ए नहीं होगा बेटा, कॉन्टीजेंसी में ई, देखिए जैसे इमरजेंसी होता है ना, इमरजेंसी ई एम ई आर, फिर जी ई एन सी वाई होता है, तो जेंसी में जी ई होता है, ए नहीं होता, ठीक है। हाँ कॉन्टा नहीं होगा, ये भी नहीं होगा, B will be the right option. चलिए B will be the right option. Question number twelve का आंसर दीजिए, क्या होगा बताइए। 203 बच्चे हैं, 131 लोगों ने लाइक किया है, बाकी क्या चाहते हैं मुझसे ये बताएं जरा। <laughs> मैं भी तो पूछूं, बाकी की कौन सी तमन्ना जो अभी अधूरी रह गई है, है ना। कहते हैं कि जब बच्चों को अच्छा लगता है तब वो लाइक करते हैं, जिन्होंने लाइक नहीं किया है वो कैब से बेटर है हम स्पेलिंग, बिल्कुल बिल्कुल रूमन, है ना, वो कैब अच्छी जिसकी उसकी spelling error भी अच्छा हो जाएगा। यस, चलिए ट्वेल्व का ए। Thank you Indira and प्रणाम आपके फादर इन लॉ को, है ना, बुजुर्ग हैं, आशीर्वाद जरूर बनाए रखें अपना। हाँ चलिए बढ़िया, इसमें डी आंसर कर रहे हैं तो देखिए बहुत लोग डी आंसर करेंगे ज़रूर, पर मुझे पता है, देखिए ई ए नहीं होता, हालांकि स्पेलिंग ब्लेम की B L A M E होता है, ब्लेम मतलब किसी की निंदा करना, किसी पर आरोप लगाना, ये बात सच है, लेकिन जब ब्लेमेबल लिखते हैं तो हम ई का यूज़ नहीं करते, हम ई को हटा देते हैं और ब्लेमेबल लिखते हैं ऐसे, ठीक है। तो ये वाला यहाँ पर सही माना जाएगा, A will be the right option, ठीक है। डी लग रहा होगा कि ब्लेमिएबल ऐसे लग रहा होगा, लेकिन नहीं, ब्लेमेबल होता है और इसका मतलब भी वही होता है, निंद, क्या होता है, निंदनीय होता है, यानी कि जो निंदा के योग्य है, एबल लगा है, योग्य, ब्लेम के योग्य यानी निंदनीय, ठीक है। A will be the right option. Clear हो गई बात, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट मीनिंग है, समझ में आ गई बात। ई गायब हो जाता है, बिल्कुल राखी। चलिए और भी जगह पर, एक जगह पर और ई गायब होता है, बताएंगे कभी अगर इसमें आगे होगा तो, है ना, ऐसा ना मैंने पूछा हो। चलिए और इसमें मैं बता दूं कि इसमें लिखा हुआ है कि धूम्रपान निषेध है। <laughs> धूम्रपान निषेध, ठीक है, क्योंकि सिगरेट की स्पेलिंग पूछ रहा हूँ मैं आपसे, और ये इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में आ चुका है, तो डर है कि कहीं फिर कभी ना आ जाए, तो पहले लिख दिया भैया, ठीक है, कौन की अल, मैंने आपको यहाँ पर देखिए दे रखा है कि धूम्रपान निषेध <laughs> चलता है ना, smoking is injurious to health, है ना। चलिए ओके रश्मि, चलिए इसमें क्या होगा, बी आंसर कर रहे हैं बच्चे, करें सर बी, जितने बी आंसर कर रहे हैं ना समझ जाइएगा, डाउट हो रहा है मुझे आप लोगों पर, जितने भी बी आंसर कर रहे हैं, मतलब शाम की शाम ऐसे तो नहीं गुजरती है। <laughs> सिगरेट की स्पेलिंग में देखिए सिगार पर लिख दीजिए सिगार, ठीक है, हाँ सिगार लिख दिया हमने, अब लिख दीजिएगा इत्ती, है ना, इत्ती सिगार ना पियो, इत्ती, ठीक है, सिगार और इत्ती, जो गलत कर भी रहे होंगे अब नहीं करेंगे कभी, सिगार इत्ती। चलिए B will be the right right option. आप लोग ना रेस्टोरेंट की स्पेलिंग बहुत गलत करते थे, लेकिन मैंने ट्रिक बताई, अब बच्चों कभी गलत नहीं करते। मैंने कहा था रेस्ट और एंट, कभी गलत नहीं कर सकते आप लोग। ऐसे सिगार इतनी सिगार ना पियो, B will be the right option, ठीक है। सर मैं नहीं पीती, don't I don't like smoking. हाँ बाकी हम तो जैसे गंजेड़ी ही हैं <laughs> है ना, हम लोग भी नहीं आज तक कभी नशा वशा से बहुत दूर, है ना, नशा से बहुत दूर रहते हैं। अब एक ही चीज़ का नशा है, वो है पढ़ाने का नशा और पढ़ने का नशा, बाकी सारे नशे बेकार हैं इसके आगे। इसका आंसर दीजिए क्या होगा बताइए। चलिए बिल्कुल बिल्कुल धर्मेंद्र <laughs> चलिए बिल्कुल <laughs> सर मैं कैफीन चाय एंड कॉफ़ी मिले, बिल्कुल बिल्कुल मनीषा, ये बात भी है, इनका नशा चाय भी है ना, तो वो भी एक तरह के नशेड़ी ही हैं जो बहुत चाय पीते हैं, ये भी जान लीजिएगा। तो इसमें बहुत लोग ए आंसर कर रहे हैं जो कि बिल्कुल सही है, abstruse, A B S T R U S E, abstruse का मतलब हो, ठीक है, हाँ बात समझ में आ गई। स्पेलिंग में ध्यान रखिएगा, बहुत लोग क्या करते हैं टी आर यू ई लिख देंगे, बट ऐसा नहीं है, तो टी आर यू ई नहीं है, abstruse A B S T R U S E, abstruse, ठीक है। इसमें ई लिखा हुआ गलत है, इसमें भी गलत है, ठीक है, तो A will be the right option. हाँ प्रमोद कह रहे हैं मैंने एक बार ट्राई किया था, मैं समझ रहा हूँ, मैं समझ रहा हूँ कितना ट्राई किया था आपने, है ना। चलिए इसमें क्या होगा आंसर बताइए। हम तो गाय का दूध पीते हैं, बढ़िया शाबाश। <laughs> बताइए which one is correctly spelled, क्या होगा इसका आंसर बताएं। सर मैं चाय बहुत पीती हूँ सर, अभी ज़्यादा चाय नहीं पीना चाहिए मालूम है आपको, मैं भी बहुत बड़ी वाली नशेड़ी हूँ। चलिए चाय नहीं पीनी चाहिए, बहुत ज़्यादा चाय बहुत नुकसान करती है, फ्यूचर में मालूम चलता है नुकसान करती है बुढ़ापे में, है ना। एक तो शुगर बहुत जल्दी होने के चांसेस रहते हैं चाय वालों को, दूसरा बताएंगे फिर कभी।
चलिए श्रीपाल, अच्छा अच्छा। <laughs> देखिए सी आंसर कर रहे हैं बहुत सारे बच्चे, कह रहे हैं सर सी होगा। सही मीनिंग बताना बेटा आपको, सही वाली, ठीक है। तो सही वाली कौन सी? सी वाली बिल्कुल सही है। एनोवाइंस की स्पेलिंग है A double N O Y, annoy हो गया यानी चिढ़ हो गया, और उसी में ए एन सी ई लग गया तो ये बन गया नाउन। यदि सिर्फ आपने लिखा एनोय तो ये बन गया वर्ब, ठीक है। तो अनोवाइंस मतलब नाउन होता है, तो नाउन हो गया ये, यानी एनोवाइंस का मतलब क्या होता है? चिढ़ होता है, चिढ़। और एनवाई मतलब होता है चिढ़ाना, किसी को इरिटेट करना। एक्सीलेंस की स्पेलिंग में गलती, गलती इसमें भी E X C E double L E N C E होता है, ये बात ध्यान रखिएगा। विजिलेंट में V I G I L A N T होता है, ये ध्यान रखिएगा। और डिफिशिएंट में क्या होता है? डी ई एफ आई और सी आई ई एन टी होता है, और इसका मतलब क्या होता है? अपूर्ण होता है। क्या होता है? अपूर्ण। विजिलेंट का मतलब होता है मेहनती होता है। क्या होता है? हम्म, ठीक है, याद रखिएगा। इसके बाद आंसर क्वेश्चन नंबर 16 का क्या होगा बताइए। चलिए <laughs> चलिए इंदिरा, बिल्कुल, मनोज, उमा, चलिए मुस्कान शर्मा, आंसर दीजिए, कामनी दीक्षित आंसर दीजिए। चलिए अच्छा, अब मतलब धर्मेंद्र जो हैं उनका नाम डीएम है लगता है, मतलब उनको शॉर्ट में डीएम वो सर बोलते हैं। ओ ये बात है, ये बात अब मुझे अब दिमाग में क्लिक हुई, मेरे देर में समझ पाया मैं। <laughs> चलिए इसके बाद आंसर दीजिए, क्या बी आंसर कर, जो लोग बी कर रहे हैं बिल्कुल सही है। देखिए डेसिडेंट की स्पेलिंग में डी ई एस, और याद रखिएगा इसके बाद में सी जरूर लगाना है, ठीक है। डेसी, D E S C E N D A N T, descendant का मतलब होता है वंशज। क्या होता है? वंशज होता है, वंशज, ठीक है, कुल, वंशज, डेसीडेंट, ठीक है, ठीक है। डिसेंडेंट का मतलब हो गया वंशज। और डिस्परेट की स्पेलिंग में बिल्कुल सही है, इसका मतलब होता है मायूस। तो स्पेलिंग क्या है? डी ई एस डेस और पी ई, ठीक है, आर ए टी ई, ठीक है, डेसपेरेट, डेसपेरेट, ठीक है। कंपैटिबल की स्पेलिंग में बी एल ई होता है, C O M P A T I B L E होता है, कंपैटिबल। और डिसमिसिबल का होता है D I S M I double S I B L E, dismissible, ठीक है। यानी कि डिसमिसिबल का मतलब होता है खारिज करने योग्य। क्या होता है? खारिज करने योग्य होता है। कंपैटिबल का मतलब होता है अनुरूप है, जैसे कि कोई भी चीज़ है आपके, आपके मतलब आपको फिट हो जाए तो कंपैटिबल है वो चीज़, ठीक है, यानी आपके अनुरूप है, यानी रेलिवेंट है। चलिए तो इसमें क्या आंसर होगा? B will be the right option, ठीक है, बात समझ में आ गई। चलिए क्वेश्चन नंबर सेवनटीन का आंसर दीजिए, क्या होगा बताइए। चलिए सर जी आपका शॉर्ट नाम क्या है तो पीके, मतलब लॉकेट वाला, पीके लॉकेट वाला, ये क्या है? कुछ नहीं मनीषा, बस प्रैक्टिस कीजिए, टाइम लगता है, कोई बात नहीं, दोबारा एक बार और सेशन को देखिएगा स्पीड मोड में। <laughs> ठीक है। हम्म, सेवनटीन का बी, सेवनटीन का ए, अलग अलग आंसर आ रहा है। मैंने करेक्टली पूछा है बेटा, ध्यान रखिएगा। ठीक है, देखिए मैं आपको बता दूं कि कोलैबोरेट में डबल एल होता है, ये तो बताया मैंने, कई बार बताया है। ठीक है, कोलैबोरेट माने होता है सहयोग, तो ये कैसे सही हो सकता है, इसमें तो केवल एक ही एल दिया हुआ है। चेंजेबल की स्पेलिंग में कहा था कि ई लगाना बहुत ज़रूरी है, इसमें C H A N G E, फिर इसमें लगाना A B L E, changeable, ठीक है, बदलने योग्य। फिर मैंने कहा इक्विलिब्रियम स्पेलिंग में मैंने कहा ई क्यू, ठीक है, E Q U I L I B R I U M, equilibrium का मतलब क्या होता है, संतुलन होता है। ठीक है, और हीनियस की स्पेलिंग सही है, एच ई आई, ठीक है, H E I N O U S, heinous, heinous मतलब होता है जो जघन्य होता है। कैसे कैसे बेवकूफ लोग हैं, तो समझना चाहिए ना कि, ठीक है, बात समझ में आ गई। D will be the right option. Question number eighteen का आंसर दीजिए, क्या होगा बताइए। चलिए, which one is correctly spelled, इसमें क्या होगा इसका आंसर बताइए। चलिए देखिए इसमें ये वाला सही है, F I E R C, ये वाला सही है। ठीक है, फियर्स का मतलब आपको डरावना होता है ना, भयंकर। ठीक है, और इकोज की स्पेलिंग में E C H O E S होता है, ये बात ध्यान रखिएगा। और इन वाले में क्या होगा, ई एन एफ ही होता है, केवल एक एफ होता है। ठीक है, इनफेरेंस मतलब होता है अनुमान, I N F E R E N C अनुमान होता है। और एक्सटेसी का मतलब होता है परमानंद, E C S T A, ठीक है, इसमें एस वाई होता है, ठीक है, एक्सटेसी बाद में, हाँ एस वाई होता है परमानंद, ठीक है। चलिए बात समझ में आ गई, याद रखिए एक्सटेसी मतलब होता है परमानंद होता है, ये बात ध्यान रखिएगा। क्वेश्चन नंबर नाइन का आंसर दीजिए, क्या होगा बताइए। चलिए तो जिनका गलत हो रहा है वो ठीक करते चलें, समझते चलें कि क्या गलती कर रहे हैं वो लोग, सावधानी बरतिए, सावधानी हटी दुर्घटना घटी, है ना, और नंबर कटने नहीं देना है हमें कुछ भी करके। एक्सटेसी में लास्ट में एस वाई लगाना है आलोक, ठीक है, गलत मत कीजिए बिल्कुल। चलिए नाइनटीन का आंसर दीजिए, क्या होगा। नाइनटीन का बी मैंने करेक्टली पूछा है, ठीक है। नहीं अमेरिकन नहीं है, कौन सा अमेरिकन है, नहीं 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 ऐसा कुछ भी नहीं है, मैंने ब्रिटिश में ही लिया है, ठीक है। हाँ कुछ अमेरिकन हो सकती है बट अमेरिकन करेक्ट नहीं करना है हमको। देखिए gaiety, G A I E T Y, gaiety मतलब होता है उल्लास यानी खुशी, ठीक है। और फ्राइट की स्पेलिंग गलत है, यहाँ पर एफ क्या होगा, F R E I G S T होता है, एफ आर ई जी मतलब E I G S T होता है, इसका मतलब होता है भाड़ा या बोझ, ठीक है। तो freight, F R E I G S T, freight मतलब देखिए एफ आर हो गया, फिर बाद में E I G S T लिख दीजिए, है ना। तो एफ आर हो गया, E I G S T हो गया, तो एफ आर मतलब फ्रेंड्स मतलब कि आठ दोस्त हैं, बड़े बोझिल है हमारे ऊपर, है ना, अब आठ को पार्टी देनी पड़ेगी, तो F R E I G S T, ठीक है। इम्पोस्टर की स्पेलिंग में I O I M P O S T E R होता है, इम्पोस्टर टी ई आर यानी कि ढोंगी होता है, क्या होता है, ढोंगी होता है, है ना, बाबा ढोंगी है, ढोंगी है वाला। और इसकी स्पेलिंग में क्या होता है, G R O T E S Q U E होता है, यानी यू की जगह पर ई होगा, G R O T E S Q E. अगर इसको तोड़ेंगे हम बनेगा जी आर ओ, फिर यहाँ से हमने किया टी ई एस, फिर क्यू यू ई, ग्रोटेस्क्यू, ठीक है। हाँ इसका मतलब होता है विचित्र होता है, क्या होता है, विचित्र, ठीक है, ये बात ध्यान रखिएगा। समझ में आ गई, यानी बिजायर, बिल्कुल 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 रिम्पल, वेरी गुड, है ना। ग्रेटिस के मतलब होता है विचित्र यानी बिजार, बहुत बढ़िया, समझ में आ गई बात। चलिए वेरी गुड, तो आंसर विल बी ए। इसके बाद आंसर दीजिए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी का क्या होगा बताइए, ट्वेंटी का, which one is correctly spelled.
है ना। हफ्ते दस पंद्रह दिन में मैं एक बार ये ज़रूर करवाता हूँ spelling error, है ना, क्योंकि देखिए सुबह सुबह आपने एक एनिमेटिक स्पेलिंग गड़बड़ की, मेरे मन में चिंता होने लग गई कि अरे बच्चे कमज़ोर पड़ेंगे यहाँ पर, पता चला कॉन्सेप्ट तो बहुत अच्छे कर लिए आप लोगों ने सीख सीख करके, लेकिन स्पेलिंग में कमज़ोर पड़े आएंगे तो फिर मामला गड़बड़ हो जाएगा। अब मैं वही नहीं चाहता गड़बड़ हो, है ना, तो गड़बड़ नहीं करना। हाँ, ये रहा आज का आखिरी क्वेश्चन आप स्क्रीन पर, ठीक है। चलिए, हम्म, क्वीर बिजार, बिल्कुल बिल्कुल संजय। इसमें क्या करेंगे, ट्वेंटी का इसमें आंसर कर रहे हैं बहुत लोग, सर बी होगा डी होगा, कंफ्यूज हो गए आप लास्ट में सब हैं। अब देखिए जैसे कि मैंने ब्लैम में ये स्पेलिंग बिल्कुल सही है, जैसे मैंने कहा था कि ब्लैमेबल में मैंने आपसे कहा था कि B L A M A B L E होता है, ब्लेमेबल सही होता है, वैसे कि प्रूव वाले में भी आपको ई लगाने की आवश्यकता नहीं है, प्रूवेबल होता है, प्रूवेबल होता है, ठीक है, सीधा प्रूवेबल लिखना है, ई नहीं लगाना है इसमें। तो ब्लेम में ई नहीं लगाना है, प्रूव में ई नहीं लगाना है, सीधा ए बी एल ई लिख देना है। पहली चीज़ तो ये, तो ये वाली सही है। गलती इसमें क्या है, एल ए होता है, L A N G U O R, लंगर। लंगर का मतलब पता था शिथिलता, पढ़ाया मैंने आपको कि लंगर खा ली अब चौड़े से लेटे आराम से शिथिल पढ़ करके, पढ़ाया मैंने आपको लंगर, L A N G U O R. Leisure की स्पेलिंग में होता है L E I S U R E होता है लेजर। लेजर का मतलब होता है अवकाश या होता है फुर्सत। आप लोग देखते होंगे जो टीचर लोग होते हैं ना, या जो भी नौकरी करते हैं सरकारी, लिखते हैं ना कि लेजर रजिस्टर में साइन करके जाना। क्या बोलते हैं कि लेजर रजिस्टर में साइन करके जाना, यानी कि अवकाश वाले रजिस्टर में साइन करके जाना कि मैंने अवकाश ले रहा हूँ, है ना, लेजर में चढ़ा देना ऐसे बोलते हैं। तो वही लेजर है, लेजर का मतलब होता है अवकाश। और प्रिविलेज की स्पेलिंग में होता है P R I V I L E G E, privilege का मतलब होता है विशेषाधिकार होता है। क्या होता है? विशेषाधिकार होता है। तो आप चूंकि बनने जा रहे हैं मास्टर, अब मास्टर को यदि लेजर की स्पेलिंग ना पता हो तो बड़ा गड़बड़ है भैया, नहीं तो साइन किस में करेंगे, है ना। ऐसा होना कि आप कोई रजिस्टर बनाएं कि लेजर रजिस्टर, बड़ा डिजाइन से सजाएं और spelling error कर दें, बाद में चेक हो या कोई B S A, B S A कोई चेक करे आके पकड़ ले गलती आपकी तो खाम खा आपका बैंड बजा दे, है ना। तो ये भी ध्यान रखना है। लेजर की स्पेलिंग में क्या होता है, L E I S U R E, यानी कि एल ई आई श्योर, ठीक है। अब श्योर हो गए कि आप छुट्टी लेने वाले हैं, ले ले श्योर हो जा छुट्टी लेने के लिए। तो ये ध्यान रखिएगा। मेरी कोशिश ये थी कि आपको इसके भी डाउट क्लियर होते चलें, सो मैंने आज ये spelling error का सेशन लिया, ठीक है। spelling error जो कि नौवां सेशन है, इसके पहले मैं आठ करवा चुका हूँ, वो सारी चीज़ें आपके लिए बेहद इंपॉर्टेंट है। बता दूं कि ट्वेंटी थ्री क्वेश्चंस हैं, तो आप लोग सभी का आंसर दीजिएगा बढ़िया से। और शुरू करते हैं लेकर प्रभु का नाम। <laughs> और आप सभी को विश्व हिंदी दिवस की बहुत सारी शुभकामनाएं भी। हम भले इंग्लिश पढ़ रहे हैं लेकिन अपनी मातृभाषा को नहीं भूलना है, उसे ज़रूर अपना आत्मसात करके रखना है, उसे ज़रूर अपने दिल में रखना है, ठीक है। चलिए कंचन, नीरज, नीलम, रिंकल, तायरा, सुनिधि, अब शुरू करते हैं आज का सेशन। तो ये रहा पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर, which one is grammatically correct.
अब देखिए मैंने सब में, आपको मैं एक चीज़ बता दूं कि मैंने सब में यही लाइन लिख दी है, वो बाय मिस्टेक टाइपिंग हो गया, सब में यही लाइन हो गई है। तो मैं आपको यहीं पर कंफर्म करता हूँ कि spelling error बताना है, तो कौन सी स्पेलिंग करेक्ट है वो बतानी है आपको, ठीक है। ग्रामेटिकली मैंने लिख दिया, बट मुझे स्पेलिंग करेक्शन लिखना चाहिए था। अब सब में चेंज करूंगा तो बहुत सारी प्रॉब्लम होगी, है ना। कर भी सकते हैं, कोशिश करके देखूँ एक बार, हाँ कोशिश करके देखता हूँ। रुकिए ज़रा एक मिनट का मुझे टाइम दीजिएगा। एक ट्रिक लगाते हैं, एक टेक्निक, एक टेक्निक होती है जिसके थ्रू हम ऐसा कर सकते हैं। मैंने यहाँ पर लिखा कि विच वन इज करेक्टली, एक बार रुक जाएगी, ठीक है। ग्रामेटिकली करेक्ट लिखा मैंने यहाँ पर, फिर मैंने यहाँ पर लिखा करेक्टली और स्पेल्ट, ठीक है। रिप्लेस किया मैंने, सब रिप्लेस हो गया है, लेकिन एक क्वेश्चन गड़बड़ करेगा बाद में, वो मैं आपको बता दूंगा, ठीक है। सो आप लोग अभी आंसर कीजिए इसमें। हाँ चलिए, which one is correctly spelled, तो इसमें बी आंसर कर रहे हैं, ठीक है, बी आंसर कर रहे हैं बच्चे। जो लोग बी आंसर कर रहे हैं बिल्कुल सही है। बी मतलब यहाँ पर क्या है, प्यूराइल। प्यूराइल का मतलब होता है बचकाना, ठीक है। क्या होता है, बचकाना, यानी चाइल्डिश टाइप का। क्या होता है, चाइल्डिश, चिल्ड या चाइल्डिश कह सकते हैं, मूर्खतापूर्ण होता है हालांकि। अब या फिर आप चाइल्ड लाइक कर सकते हैं, क्योंकि चाइल्ड लाइक का मतलब भी होता है बच्चों जैसी हरकतें करना, बचकाना। तो B will be the right option, ठीक है। चलिए, जहां पर गड़बड़ होगा मैं वहां पर आपको अलर्ट कर दूंगा। तो करेक्टली स्पेल्ड में आप इसका आंसर दीजिए, क्या होगा, which one is correctly spelled, क्या होगा इसका आंसर बताइए। चलिए, नमस्ते अभिजीत रावत, नीति आलोक, हाँ इसमें क्या होगा बताइए। सब लोगों को मैंने सारी वो के पढ़ा डाली है, रिवीजन भी चल रहा है, spelling error भी चल रहे हैं, है ना, प्रेपोजिशन पे भी क्वेश्चंस लिए हैं मैंने। तो बस समझ के चलिए, सिलेक्शन एकदम तगड़ी है। इतनी मेहनत लगती है सर, यू आर ग्रेट. बिल्कुल दीपक, मेहनत तो बहुत पड़ती है, ये तो मैं क्या कहूँ। <laughs> एक एक मीनिंग ढूंढना कि रिपीट ना हो रही हो, नई मीनिंग हो। इसमें डी आंसर कर रहे हैं बच्चे, बी आंसर भी कर रहे हैं, अलग अलग आंसर कर रहे हैं। इसमें बी भी आंसर आ रहा है, डी भी आंसर आ रहा है। तो देखिए गलतियां हो रही है ना, इसका मतलब है कि ये गलतियां आपको ले डूब सकती हैं, इसलिए प्रैक्टिस करिए मेरे साथ में बेहतरीन। तो मैंने कहा इसमें डी आंसर सही है। एग्जैजरेट, एग्जैपरेट की स्पेलिंग क्या है, ई एक्स ए एस, ठीक है, ई एक्स ए एस होता है P E R A T E. तोड़ेंगे इसको तो मैंने कहा एक्स, फिर मैंने कहा एज, फिर मैंने कहा पर, फिर मैंने कहा रेट। यदि आप शब्दों को ऐसे तोड़ते हैं तो बनता है एक्स एज पर रेट।
सारी स्पेलिंग करेक्ट है, ऐसे याद रखिएगा, कभी गलती नहीं होगी। और इसका मतलब होता है चिढ़ाना। क्या होता है? चिढ़ाना होता है, यानी कि एनॉय करना होता है, यानी कि इरिटेट करना होता है, ये बात ध्यान रखिएगा। तो मैंने कहा एग्स एक्स एज पर रेट, ऐसे याद रखेंगे, आंसर विल बी डी। कभी जीवन में गलती नहीं होगी, जैसे कि आप लोग कभी रेस्टोरेंट की गलती नहीं कर सकते, मैंने आपको बताया इतने अच्छे तरीके से, ऐसे ही आपको एग्जैपोरेट की गलती कभी मत करिएगा, ठीक है। हो गई गलती मैजमीन, चलिए कोई बात नहीं। इसके बाद आपको आंसर देना है क्वेश्चन नंबर थ्री का क्या होगा बताइए, चलिए ठीक है। spelling error सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक है, ग्यारह नंबर के क्वेश्चंस आते हैं, डोंट अंडर एस्टिमेट, है ना। हाँ चलिए, जिनका सही अच्छी बात है। हाँ इसमें क्या होगा आंसर बताएं। बिल्कुल सब लोग लिख रहे हैं ना, समझदार हैं। चलिए इसका आंसर क्या होगा, and do like and share, और सब्सक्राइब भी करिए, जो लोग न्यू हैं वो सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। चलिए, हालांकि कमेंट वही कर पाएगा जो सब्सक्राइबर होगा, तो आंसर विल बी सी। क्या होगा इसमें, सी आंसर कर रहे हैं। चलिए गनीमत है कि ये बिल्कुल सही है, प्रिमिटिव होता है, ठीक है। क्या होता है, प्री में अक्सर हम ये वाला प्री समझ जाते हैं, है ना, जनरली हम गलती कर जाते हैं, जैसे कि कुछ बच्चे ये भी कर रहे हैं, तो प्रिमिटिव में हम पी आर ई समझ जाते हैं, लेकिन ऐसा नहीं करना है। ये प्री मतलब होता है पूर्व वाला, ठीक है, और यहाँ पर प्रिमिटिव जब प्राचीन की स्पेलिंग होती है वो होती है P R I M I T I V E, primitive का मतलब होता है प्राचीन, ठीक है ना, यानी कि answer will be C. P R E यहाँ पर नहीं होगा, गलत है, P R I M E यहाँ पर गलत है, P R I M I ये वाला सही है और प्रा वाला भी गलत है, so answer will be C. हाँ बिल्कुल सुनिधि, मैं जान रहा हूँ कि बच्चे कहते भी हैं कि सर स्पेलिंग भी राइट करें, हाँ हाँ बिल्कुल करो, ठीक है। इसके बाद आंसर क्वेश्चन नंबर फोर का क्या होगा बताइए। चलिए, which one is correctly spelled, इसमें क्या होगा बताएं, ठीक है। हाँ चलिए, हाँ बिल्कुल बिल्कुल रविकांत, चलिए सोनिया, रश्मि, यवी, प्रियंका, राधा, हम्म आंसर दीजिए बेटा क्या होगा क्वेश्चन नंबर फोर, है ना। डी आंसर कर रहे हैं बच्चे, कुछ बी भी कर रहे हैं, कुछ सी भी कर रहे हैं, कमाल कर रहे हैं। बी सी डी, बहुत सही, बी सी डी लगा दिया आपने, बी सी डी लगा दिया, है ना, क्या लगा दिया, बी सी डी लगा दिया। देखिए यही गलतियां आपको एग्जाम में ले डूबती हैं, तो मैं नहीं चाहता कि आप फेल हो, तो आंसर विल बी डी। मैं आपको बता दूं, डिसोल्यूशन का स्पेलिंग देखिए, इल्यूजन पहले लिखिए, इल्यूजन लिखिए, इल्यूजन क्या लिखेंगे, डी आई मतलब इल्यूजन की आई और double L U S I O N, ये इल्यूजन की स्पेलिंग हो गया, और इसमें लग गया डिस, डिस इल्यूजन हो गया, मतलब कि जो भ्रम की स्थिति ना हो, ठीक है। लेकिन इसका मतलब क्या होता है, मायूसी होता है। क्या होता है, डिल्यूजन मतलब होता है मायूसी।
वैसे इल्यूजन माने होता है भ्रम, लेकिन डिसइल्यूजन मतलब बन गया मायूसी। और याद रखिएगा इसमें डी आई एस लिखना है, फिर इल्यूजन में I double L U S I O N ये लिखना है, ये बात ध्यान रखिएगा, कभी भूल करके भी गलती मत कीजिएगा। और जो लोग ये कह रहे सनी कह रहे हैं कि बेटा आप ध्यान से देखिए कुछ ना कुछ गलती होगी बेटा, सेम एज इट इज हो सकता है कभी कोई गलती हो जाए, बट सब में गलती है। देखिए इसमें डबल एल नहीं है, इसमें आई नहीं है और इसमें डबल एल नहीं है, तो ध्यान से देख करके आंसर करिए, ठीक है। हाँ, इसके बाद क्वेश्चन नंबर फाइव का आंसर दीजिए, क्या होगा। अच्छा, केवल पांच क्वेश्चन ही चेंज हुए हैं, केवल पांच ही चेंज हुआ है, जबकि ज़्यादा चलिए कोई बात नहीं, ठीक है। आपको यहाँ पर बताना है कि स्पेलिंग कौन सी इनकरेक्ट है वो बताना है, स्पेलिंग कौन सी इनकरेक्ट है ये बताना है, ठीक है। कौन सी स्पेलिंग इनकरेक्ट है वो बताना है, मैं रिपीट कर रहा हूँ, कौन सी स्पेलिंग इनकरेक्ट है वो बताना है, बताइए। चलिए, एक तो क्या होता है ना, जैसे मैं पढ़ा रहा हूँ, पढ़ाते समय बच्चों की क्वेरीज भी आने लगती हैं, मतलब पीपीटी बनाते समय फ़ोन भी आ जाते हैं, तो काफ़ी डिस्ट्रैक्शन हो जाता है। और एक एक वर्ड देखना बड़ा मुश्किल काम है, एक एक लेटर देखना बड़ा मुश्किल काम है, तो कभी कभी माइनर मिस्टेक हो ही जाती है, कितनी भी मैं कोशिश कर लूँ। चलिए, इसमें भी बच्चे अलग अलग आंसर कर रहे हैं, कुछ बी भी कर रहे हैं, लेकिन मैं आपको बता दूं कि इसमें जो सही आंसर है वो है डिस, ये वाला, ये गलती है, ये इनकरेक्ट है, क्योंकि डिसिप्लिन की स्पेलिंग मैंने आपको बताई D I S C I P L E, disciple ये होता है बेटा, क्या होता है, डी आई एस होता है, फिर C I P L E होता है। जैसे डिसिप्लिन होता है ना, डिसिप्लिन कौन बनाता है, शिष्य बनाते हैं, तो ऐसे ये डिसिप्लिन, डिसिप्लिन का मतलब होता है, डिसिप्लिन का मतलब होता है शिष्य होता है, यानी कि स्टूडेंट मतलब विद्यार्थी आप कह सकते हैं, ये कह सकते हैं, ये पीपल कह दीजिए, सबसे अच्छा वर्ड क्या है, पीपल, है ना, यानी answer will be D. Relief का बिल्कुल सही स्पेलिंग है, कोई गलती नहीं है। ऑगमेंट बिल्कुल सही है, फ्लैटरी बिल्कुल सही है, चापलूसी आपको पढ़ाया है, so answer will be D यहाँ पर हो जाएगा, ठीक है, याद रखिएगा। डिसिप्लिन अच्छा वर्ड है, याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट आपके एग्जाम के लिए। अब आपको आंसर देना which one is correctly spelled, इसमें आंसर दे, सब सही हो गए बाकी। ये अच्छा दिमाग लगा लिया मैंने कि मैंने एक, मुझे, मैंने भी नया नया सीखा था कहीं से, तो वो आंसर बिल्कुल दिमाग लगा दिए, सारे सही हो गए, वरना सब में मुझे बताना पड़ता कि बेटा ग्रामर के लिए इनकरेक्ट नहीं बताना, ये बताना है ना, सब ठीक हो गया। चलिए, और ऐसा केवल एक ही क्वेश्चन था जो पांचवा वाला फंसा था बस। इसमें क्या होगा बताएं बच्चे, क्या होता है, बच्चे सारे बच्चे कॉन्सेप्ट ही पढ़ना चाहते हैं। जब कॉन्सेप्ट क्लासेस होती हैं बहुत भीड़ हो जाती है, मतलब क्लासेस में बहुत बच्चे हो जाते हैं, लेकिन पता नहीं क्यों मैं सोचता हूँ कभी कभी कि क्यों अंडरस्टिमेट कर रहे हैं आप इसको, यही आपको ले डूबेगी, बाद में पछताएंगे, पछताए कुछ हो ना, चिड़िया चुग गई खेत। <laughs> <laughs> सेपरेशन की स्पेलिंग लिखिए नहीं, देखिए जो लिख करके बताएगा मैं उसकी स्पेलिंग को करेक्ट नहीं मानूंगा। इसका मतलब है कि आप गूगल का इस्तेमाल कर रहे हैं, ये माना जाएगा, भले आप कर रहे हो या ना कर रहे हो, ठीक है। तो जो लोग आंसर इसमें बी कर रहे हैं, कुछ लोग आंसर इसमें बी ही कर रहे हैं, सब लोग, बहुत अच्छी बात है। सेपरेशन की स्पेलिंग में आंसर आएगा बी, ठीक है। एस ई और P A R A T I O N होता है। सेपा लिखिए, पहले सेपा कर दीजिएगा, फिर राशन कर दीजिएगा, कभी गलती नहीं होगी। सेपा राशन ऐसे कर दीजिए। सेपरेशन का मतलब होता है अलगाव, है ना, या कह सकते हैं पृथक्करण कह सकते हैं, ठीक है। So answer will be B, separation, separation ऐसा याद रखिएगा, तोड़ तोड़ करके कभी गलती नहीं होगी आपके एग्जाम में। क्वेश्चन नंबर सेवन का आंसर दीजिए, क्या होगा बेटा बताएं कि which one is correctly spelled में से कौन सी स्पेलिंग बताइए सही है बताएं। हाँ नहीं, आप कोई स्पेलिंग मत लिखिए, सब लोग आंसर ए बी सी डी में दीजिए। जब मैं आपसे ए बी सी डी में आंसर पूछ रहा हूँ तो सब लोग आंसर ए बी सी डी में दीजिए, ठीक है, कोई स्पेलिंग मत लिखिए। इतना बोलने के बाद भी बच्चे नहीं मानेंगे, ये भी बात सच है। कुछ अड़ियल टाइप के होते हैं, <laughs> जिद्दी टाइप के, है ना, कि नहीं हम तो अपने हिसाब चलेंगे, जाइए कहिए जो कहना है। तो स्पेलिंग मत लिखिए, ए बी सी डी लिखिए बस। हाँ बिल्कुल वीना, मैं जान रहा हूँ ना, ए बी सी डी में आंसर दीजिए सभी लोग। चलिए बिल्कुल रविकांत, चलिए अर्चना, हम्म सुनाया, सब लोग ए बी सी डी में आंसर देंगे। इसमें क्या हो रहा है, बी डी, देखिए अलग अलग आ रहा है, कुछ बी आंसर कर रहे हैं, कुछ डी आंसर कर रहे हैं, कंफ्यूज हो रहे हैं ना आप लोग, कंफ्यूज हो रहे हैं ना। याद रखिएगा कॉन्सोनेंस की स्पेलिंग होती है डी वाली। मैंने आपको पढ़ाया भी था, मैंने कहा था कॉन्सोनेंट लिखा कीजिए, कॉन्सोनेंट लिखते हैं कि नहीं लिखते हैं? कॉन्सोनेंट का मतलब होता है व्यंजन, है ना। तो इसमें इसी को आपने देखा कि ए एन टी को हटा करके ए एन सी ई लगा दिया गया, तो बन गया बेटा कॉन्सो और बन गया नेंस। हालांकि ये एग्जाम में पूछा जा चुका है, पहले भी मैंने पढ़ाया है, लेकिन फिर भी बच्चे बी कर रहे हैं, तो बेटा ये गलत है। और ई नहीं होता, ये भी गलत है। फिर यहाँ पर भी ये गलत है, ये तो देखिए इसमें ए ऑलरेडी आता है, कॉन्सोनेंट में ए ऑलरेडी यहाँ पर दे रखा है, तो आपको क्या करना है, ए को लगा रहने देना है, एन सी ई और लगा देना है, कॉन्सोनेंस बन जाएगा। और कॉन्सोनेंस का मतलब होता है तालमेल होता है, क्या होता है, तालमेल होता है, ठीक है, क्या होता है, तालमेल होता है, याद रखिएगा। हाँ बढ़िया है। So answer will be D, ठीक, क्या होता है, आंसर विल बी डी। इसका अगला क्वेश्चन का आंसर दीजिए, question number seven, which one is correctly spelled, क्या होगा इसका आंसर बताएं, है ना। मुझे जो चीज़ अंदर से फील होती है कि बच्चों की ये चीज़ कमज़ोर ना हो, क्योंकि मैंने एक चीज़ महसूस की है मेरी क्लासेस में प्रैक्टिस सेशंस लगा लगा करके कॉन्सेप्ट में तो आप माहिर हो ही गए हैं, नो डाउट कि आप 80% माहिर हैं, 85% माहिर हो चुके हैं, 15% क्वेश्चंस में फंस सकते हैं, वो एक अलग चीज़ है जिसको फंसाना ही है, ठीक है। चलिए एट का सी आंसर कर रहे हैं बच्चे, बोले सर सी होगा। कुछ लोग आंसर सी ए भी कर रहे हैं कुछ बच्चे, एक आध हैं, ज़्यादा नहीं है, बट सी वाले बिल्कुल सही है। फ्लोरिश का मतलब होता है फलना फूलना होता है, फलना और फूलना होता है। लेकिन जब बात आती है कि one who deals with deals in flower, जब ऐसा सवाल आता है कि one who deals in flower, तो आप जानते हैं आपको फ्लोरिश की स्पेलिंग ये लिखनी पड़ती है, ठीक है। जब मैंने ये पूछा था तो बहुत सारे बच्चों ने गलती की थी, तो याद रखिएगा। लेकिन ये फ्लोरिश है, फ्लोरिश का मतलब होता है फलना फूलना। C will be the right option. ये भी नहीं होगा, ये भी नहीं होगा, ये भी नहीं होगा, answer will be C. Spelling याद रखिएगा F L O U R I S H, ठीक है। चलिए इसके बाद आपको आंसर देना है क्वेश्चन नंबर नाइन का क्या होगा बताइए। चलिए ठीक है, 160 लोग वॉच कर रहे हैं, लाइक करते चलिए। देखिए लाइक करने से होता क्या है, हम इसलिए नहीं कहते कि लाइक करिए, मैं इसलिए लाइक करने के लिए कहता हूँ क्योंकि बच्चे मुझे कहते हैं सर ये spelling error की क्लास नहीं ढूँढने मिल रही है, तो यदि आप लाइक कर देंगे तो ये आपकी प्लेलिस्ट में शामिल हो जाएगा। ये होती बुद्धिमानी। अगर आपको इस वीडियो को दोबारा कभी देखना है तो लाइक कर दीजिए, नहीं देखना है तो मत करिए, कोई दिक्कत नहीं है उससे, उससे मुझे कोई फायदा नहीं है, ठीक है। अगर आपको दोबारा ये क्लास देखनी है, ढूंढनी ना पड़े तो आप लाइक कर सकते हैं, अदरवाइज चॉइस इज योर्स। इसमें आंसर बच्चे बी ए बी ए अलग अलग आंसर कर रहे हैं। देखिए कंफ्यूजन हो रहा है ना, हो रहा है कि नहीं हो रहा है। अब इसी कंफ्यूजन को दूर कर, करता हूं मैं। मैंने कहा एडामेंट लिखिए, स्पेलिंग होगी A D A M A N T, spelling बनेगी ए डी ए अडा, और फिर लिखेंगे आप M A N man, man माने आदमी, और टी लिख देना फिर, है ना, अडामेंट, क्योंकि इसका मतलब होता है अटल होता है, तो जो मैन अड़ जाए, देखिए ट्रिक भी समझिए याद करने की। मैंने कहा मैन, तो जो मैन अड़ जाए, अड़ है ना, अड़ जाए, वो कहलाता है अटल। अटल मतलब डिटर्मिनेशन वाला कि बस यही करना है, तो जो अड़ जाए तो वो कहलाता है अड़मेंट, यानी कि अडामेंट, यानी कि अटल कहलाता है। So answer will be A. अब ये गलती कभी नहीं करेंगे आप, बताइए कभी होगी गलती इस तरह से कभी पढ़ा आपने, है ना, कितने आराम से हमने सीख लिया। जो अड़ा जाए, ए डी ए अड़ा, और कौन मैन, कहाँ टी, जो चाय के लिए अड़ जाए कि भैया चाय तो चलेगी, टी चलेगी, आज तो चाय जो हो जाए, ठंडी बहुत ज़्यादा है <laughs> है ना, ठंडी बहुत ज़्यादा, चाय के बिना आज जिंदा नहीं रह पाएंगे। चलिए इसके बाद आंसर क्या होगा क्वेश्चन नंबर टेन का। चलिए हाँ, एडम के पास में आंट है, ये भी ट्रिक अच्छी है Shatrughan, very good very good, है ना। चलिए जिनका सही है रूमन, बढ़िया बात है। इसका आंसर क्या होगा, which one is correctly spelled.
और टेन में डी आंसर आ रहा है, ए आंसर भी आ रहा है, बच्चे अलग अलग आंसर कर रहे हैं, बहुत लोग डी ए, कंफ्यूजन हो रहा है ना बेटा, हो रहा है ना, है ना, हो रहा है ना। सोचिए अगर एक एक नंबर ये एग्जाम में गलत हो रहे हैं तो क्या होगा, क्या होगा बताइए, हैं फिर क्या होगा। याद रखिए ब्लैमिश का होता है spelling B L E M I S H. वैसे हम क्या लिखते हैं, ब्लेम लिखते हैं, बी एल ए एम ई लिखते हैं, ठीक है। तो बहुत लोग तो यही वाला ए समझ रहे होंगे यहाँ पर, तो गलत हो गया। बहुत लोग ब्लेम को पूरा समझ रहे होंगे तो ये भी गलत हो गया। कभी कभी ये भी समझ रहे होंगे तो ये भी गलत हो गया। तो ये आएगा ब्लैमिश। ब्लैमिश का मतलब होता है दोष। क्या होता है, दोष। अगर आपसे गलतियां हो रही हैं तो भागिए नहीं, गलतियों का सामना कीजिए ताकि अभी सीख लेंगे तो एग्जाम में काम कर जाएगा। B L E M I S H है ना। सेशन में हर चीज़ ईजी हो ज़रूरी नहीं, हर चीज़ में मुझे भी ये सिखाया जाता है कि इजी पूछे बच्चे जुटे रहेंगे लगे रहेंगे, लेकिन नहीं, सिलेक्शन इजी से नहीं होता है, सिलेक्शन होता है कॉम्प्लिकेटेड क्वेश्चन से। तो ब्लैमिश का मतलब होता है D, B L E M I S H, blemish मतलब दोष। So answer will be D, ठीक है, याद रखिएगा। इसके बाद आपको आंसर देना है क्वेश्चन नंबर इलेवन का आंसर देना है, क्या होगा बताइए, ठीक है। तो मैं बहुत सोच समझ, मुझे ये सेशन बनाने में ढाई घंटे लग गए, मैंने खाना नहीं खाया आज, क्योंकि मैं बारह बज के बीस मिनट तक तो मैंने बनाए बैठ करके, सुबह दस बजे से लगे हुए हैं, सोचिए। अब खाना खाते तो टाइम बहुत ज़्यादा हो जाता है, जल्दी जल्दी खाना पड़ता, तो अभी मैंने खाना भी नहीं खाया। ये था कि पहले सेशन ले लूँ, इसके बाद फिर मैं खाना खाऊंगा आराम से। तो हमारी मेहनत के बराबर अगर आप तो कुछ मेहनत नहीं करते हैं, और यदि आप करने लग जाएं तो सिलेक्शन मिल जाएगा, ठीक है। चलिए इसके बाद आंसर क्या आएगा इसमें, सी आंसर कर रहे हैं कुछ बच्चे, बहुत सारे बच्चे सी आंसर कर रहे हैं। Baffle, B A double F L E, baffle, baffle का मतलब होता है चकरा देना, है ना, एकदम घुमा देना, एकदम बिल्कुल किसी को परप्लेक्स कर देना, बिल्कुल। क्या परप्लेक्स की हिंदी क्या बताऊं मैं आपको, मुझे हिंदी भी याद नहीं आती आजकल, हिंदी दिवस में हिंदी याद नहीं आ रही है, मतलब किसी को बहुत कंफ्यूज कर देना आप कह सकते हैं। Baffle, C will be the right option, है ना, चकरा गए भैया, वो वाला सीन है ये। C will be the right option, B A double F L E, baffle, ठीक है। चलिए इसके बाद आपको आंसर देना है क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व का, क्या होगा बताएं। हाँ परप्लेक्स पजल बिल्कुल नहीं थी। हाँ खाली पेट दिमाग की बत्ती नहीं जलती है, हाँ बिल्कुल है ये मोटू, हाँ बिल्कुल। चलिए प्रतिभा, आप लोगों के लिए मेहनत कर रहा हूँ, बस सफलता नहीं मिली तो जान लीजिए हमारी मेहनत का कोई मतलब नहीं है, है ना। बच्चे मेरे पास बहुत सारे हैं, पढ़ने वाले बहुत लिमिटेड ही होते हैं, बस मैं चाहता हूँ पढ़िए, सिलेक्शन लीजिए।
चलिए बना लीजिए शिवानी। देखिए इसमें क्या होगा, इसमें बहुत लोग बी ऑप्शन कर रहे हैं, जो लोग बी आंसर कर रहे हैं वो बिल्कुल सही आंसर कर रहे हैं। यानी देखिए मैंने पढ़ाई भी, आवा राइस खाया जाए, यानी लालची व्यक्ति है ना, लालची कि आवा राइस, आवा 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 औ लावा, है ना, अभी थोड़े में पेट नहीं भरता राइस खाने में, आवा राइस, आवा राइस मतलब लालची, है ना, तो याद रखिएगा B will be the right option, यहाँ पर बिल्कुल सही है। सर एग्जाम तो होने दें, अरे क्यों नहीं होगा एग्जाम, अभी हो जाएगा तो बढ़ जाएंगे। अभी डेट दे दें कि दो हफ्ते बाद एग्जाम होगा, बच्चे टेंशन में आ जाएंगे, यकीन मानिए आप। अभी चिल्ला रहे कि एग्जाम की डेट क्यों नहीं आ रही, लेकिन फिर एग्जाम की डेट आ जाएगी, हैरान परेशान हो जाएंगे, कांपने लग जाएंगे, क्योंकि तब ये लगता है कि सिलेक्शन लेना ही लेना है, ठीक है, वरना चूक जाएंगे, फिर वो फोबिया होने लगता है आपको। तो अभी मौका है पढ़ने का। चलिए कोई बात नहीं सोनिया, अच्छा माइनस फोर तो ना होगा, अगर फोर कह रही तो उससे कम तो हमारे यहाँ था थ्री डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर, है ना। इसका आंसर क्या होगा बताइए। चलिए सर आपने ब्लैक राइस खाया नहीं? प्रियंका कभी नहीं खाया है, आप क्या होता हो तो भिजवा दीजिएगा। <laughs> ठीक है, चलिए क्या होगा बताइए। ऐसा नहीं होगा कभी भी, चलिए आपके साथ नहीं होगा बट बहुत बच्चों के साथ हो सकता है सनी, ठीक है। चलिए इसमें क्या होगा बताइए। थर्टीन में आंसर क्या कर रहे हैं, बी, कुछ लोग सी भी कर रहे हैं, तो जितना बी सी कर रहे हैं, देखिए जितने बी वाले बिल्कुल सही हैं। कुछ लोग सोच सोच रहे हैं चेस्ट, चेस्ट मतलब सीना, वो सोच रहे होंगे तो गलत है। कुछ लोग ये भी चेस्टाइज में समझ रहे होंगे, गलत है। तो जो चेस्टाइज की स्पेलिंग होती है वो होती है C H A S T, ये वाली होती है चेस्टाइज, I S E, chastise. देखिए जब सी ई होता है तो हम सा पढ़ते हैं चेस्टाइज, और जब जा पढ़ते हैं तो एस होता है मोस्टली, तो चेस्टाइज पढ़ेंगे तो इसका मतलब हो जाएगा क्या, दंड देना, पनिश करना, दंड देना, है ना, चेस्टाइज। देखिए इसको याद कैसे करेंगे, जैसे आप किसी को चेज कर रहे हैं तो आप किसी का पीछा कर रहे हैं और किसी ने आपको पकड़ लिया तो फिर कूटेगा बहुत, है ना, ऐसे याद कर सकते हैं आप। चेस्टाइज याद रखिएगा, चेस्टाइज मतलब दंड देना होता है। So answer will be B. इसके बाद आपको आंसर देना है क्वेश्चन नंबर फोर्टीन का आंसर दीजिए, क्या होगा बताएं। चलिए बताइए क्या होगा। हाँ, चेस्टिटी मतलब परहेज करना होता है। चलिए इसका आंसर क्या होगा बताइए। चलिए नरेश दुखी हो रहे हैं। <laughs> हम्म, चलिए बिल्कुल फोर्टीन में आंसर किया है, डी आंसर कर रहे हैं। फोर्टीन में कुछ लोग ए आंसर भी कर रहे हैं, कुछ लोग बी आंसर भी कर रहे हैं। देखिए जितने लोग डी, अच्छा अच्छा, जितने लोग डी आंसर कर रहे हैं बिल्कुल सही है। कुछ लोग पढ़ते हैं लाइसेंचुअस पढ़ जाते हैं तो गलती हो जाती है, लाइसेंचुअस नहीं होता, लाइसेंशियस होता है, लाइसेंसेस, लाइसेंसेस पढ़ते हैं, लाइसेंचुअस नहीं पढ़ते हैं, गलत हो गया। लाइकेंट गलत हो गया, ये सी ए एन टी नहीं गलत हो गया। स्पेलिंग क्या होती है? L I C A N T I O U S. Licentious का मतलब होता है मनमाना होता है। क्या होता है? मनमाना, यानी अब आपके पास में लाइसेंस, अब आप मनमानी कर सकते हैं, अब आप बढ़िया, आपको गाड़ी चाहे जहां जाइए, क्योंकि अब आपके पास में लाइसेंस हो गया है, तो मनमाना हो जाएगा। D will be the right option. ठीक है, बात समझ में आ गई, याद रखिएगा। और जो लोग भी चाहते हैं कि मेरी अपनी खुद की spelling error क्लास की प्लेलिस्ट बन जाए तो वो लाइक कर दीजिए। लाइक करते ही ये प्लेलिस्ट आपके, ये वीडियो आपकी प्लेलिस्ट में शामिल हो जाएगी और आप कभी भी वॉच कर सकते हैं, कितनी भी बार वॉच कर सकते हैं। ठीक है, बताइए इसका आंसर क्या होगा, बताइए। हाँ बिल्कुल सर, आज दिन की शुरुआत टेंशन से शुरू ही है तो गलत जा रहे हैं। कोई बात नहीं नरेश, है ना, थोड़ा सा विपरीत धारा में मुस्कुराना सीखना पड़ेगा। जब लाइफ अपोजिट चल रही है तो और हंसना पड़ेगा। बी डी, इसमें भी बहुत अलग अलग आंसर आ रहे हैं। कुछ बच्चे डी आंसर कर रहे हैं, कुछ बी कर रहे हैं, कुछ ए कर रहे हैं, अलग अलग कर रहे हैं। जितने ए आंसर कर रहे हैं वो बिल्कुल सही आंसर कर रहे हैं। मैंने कहा था काला मिट्टी, सी ए एल ए, काला और मिट्टी, है ना, काला मिट्टी, ऐसे याद करिए। याद करने का तरीका यही है बच्चों की जैसे। काला मिट्टी, काला मिट्टी का मतलब होता है आपदा, है ना। काला कैसे पढ़िएगा, काला और मिट्टी, काला मिट्टी मतलब आपदा, है ना। ज़्यादा अंग्रेजी बनेंगे तो जैसे कैलेमिटी पढ़ेंगे, कैलेमिटी पढ़ेंगे, ऐसे कुछ भी पढ़ेंगे गलत गलत कर सकते हैं आप। So answer will be A. ऐसे पढ़िए, जीवन में गलती नहीं होगी। काला मिट्टी मतलब आपदा। और सोचिए नौवां सेशन है spelling error का, पूरे यूट्यूब में ढूंढने बैठेंगे तो इतने सेशंस spelling error पे नहीं मिलेंगे, है ना, मिल ही नहीं सकते हैं। मेरे ही नाम का होगा अगर होगा भी तो। चलिए इसका आंसर दीजिए, क्या होगा बताइए, है ना। हिमानी सिंह कह रहे हैं सर आप जबरदस्त तरीके से याद कराते हैं स्पेलिंग। <laughs> थैंक यू आपके कॉम्प्लीमेंट के लिए, है ना। बस सफल होना है आपकी बात। कल सब मिलते हैं, मिट्टे में मिल गया। चलिए हाँ, इसमें क्या होगा बताइए। चलिए राधा, सिक्सटीन का अभी आंसर जो आना स्टार्ट हुआ है मेरे पास में, वो डी आंसर आना स्टार्ट हुआ है। सो डी बिल्कुल सही कर रहे हैं आप लोग, बहुत बढ़िया। D will be the right option. इसमें स्पेलिंग क्या, C A L U M N Y है ना। इसका मतलब होता है चुगली। तो जो कालू है ना, कालू सी ए एल यू, कालू जो है ना, वो कालू जो है, अब यहाँ पर एम एन वाई लिखा है वो, तो उसको आप मिनी, मतलब मिनी की ऐसे समझिए कि मिनी की बड़ी चुगली करता है। जो कालू है वो मिनी की बड़ी चुगली करता है। तो स्पेलिंग बन गई सी ए एल यू कालू और एम एन वाई कालोमिनी। तो कालोमिनी का मतलब होता है चुगली, क्या होता है, चुगली होता है, ठीक है। प्रोनाउंसिएशन में उन्नीस बीस हो सकता है, मैं एक्सेप्ट करता हूँ, इसलिए इसको लेकर के मत कहिए कुछ, याद रखिएगा, याद करवा रहा हूँ बस। कालू और एम एन वाई मिनी, कालू जो है वो मिनी की चुगली करता है, तो चुगली वर्ड भी याद हो गया, स्पेलिंग भी याद हो गई आपको, और साथ में इसमें गलती भी कभी नहीं होगी। So answer will be D, है ना। आजकल कालू नहीं आ रहे हैं, हमारे बीच में कालू भैया भी थे, गायब हो गए कहीं, लापतागंज में चले गए हैं वो। इसके बाद आपको आंसर देना है क्वेश्चन नंबर सेवनटीन का क्या होगा बताइए। चलिए स्वीटी सिंह सर, इसलिए ग्रेट हो आप, इतना कोई बच्चों को नहीं सोचता। चलिए बच्चे मेरे बारे में भी थोड़ा सोचने लग जाएं तो मेरा भी भला हो जाए, है ना। अब बदले में चाहिए क्या, सिर्फ लाइक करते चलिए, तो मेरा मोटिवेशन ये कितने बच्चों ने लाइक किया, आपको फ़ायदा ये कि आपकी प्लेलिस्ट बन जाएगी, है ना। हाँ, तो दोनों का फ़ायदा इसमें, फाइनेंशियली कोई फ़ायदा नहीं है इसमें, परेशान मत होइए। <laughs> सर जी नई क्लासेस में से एग्जाम में आ जाएंगी spelling error. बिल्कुल स्वाति पढ़िए तो पहले, है ना। इसमें आंसर बच्चे ए कर रहे हैं, बहुत बढ़िया। डिफेमेशन की स्पेलिंग होती है D E F A M A T I O N, defamation, इसका मतलब होता है मानहानि, है ना। चलिए आईपीसी सेक्शन 511, मुझे याद होगा अगर, क्योंकि बहुत साल हो गए मुझे लॉ किए हुए, भूल गया हूँ, बट मुझे लगता है आईपीसी 111 में ही केस कर सकते हैं डिफेमेशन का। So answer will be A, ठीक है। अब थोड़ा कानून पढ़ें इसलिए हमने कहा बता देते हैं। 511 या 509 में है, बस कंफर्म इतना है कि है ज़रूर ये। <laughs> सोनिया करे मेरे में लाइक का ऑप्शन ही नहीं आता है, स्पेशल है आपका mobile. Which one is grammar correctly spelled, बताइए क्या होगा इसका आंसर। ठीक है, गलत हुई गवाह। <laughs> चलिए कंचन टीजीटी, कोई बात नहीं, क्या होगा इसका आंसर बताएं। 18 में बच्चे आंसर करने लग गए हैं, आंसर आ रहा है, कुछ लोग सी आंसर कर रहे हैं और अनीता देखते हैं, चलिए देखते हैं देखते हैं, सी आंसर कर दी, सी सी सी, बहुत बढ़िया। जितने लोग सी आंसर कर रहे हैं बहुत बढ़िया। यू एन और S A V O U R Y, है ना, अन फिर सेवो और फिर अरी, इसका मतलब होता है बेस्वाद, यानी कि टेस्टलेस।
ठीक है, तो जिन्होंने भी याद किया बहुत अच्छी बात है, मैंने पढ़ाया भी है अपनी वोकैब सेशन में। अनसेवरी का मतलब होता है बेस्वाद यानी स्वादहीन होता है। पनीर क्या सर आप हमारे लिए पाणिनि है ग्रामेरियन? अच्छा पाणिनि है, ओ हो हो हो, थैंक यू इतनी बड़ी बात कहने के लिए। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन का आंसर दीजिए बेटा, क्या होगा? ठीक है बताएं। बहुत बढ़िया, हाँ इसको याद कर डालिए बेटा, सारी स्पेलिंग को याद कर डालिए जो मैंने करवाई है। विश्वास मानिए, या मैं ऐसा कह सकता हूँ कि उम्मीद है कि नहीं में से फंस जाएंगी। 18 में आंसर बच्चे कह रहे हैं सर ए, कुछ लोगों ने बोला, कुछ लोग बी बोल रहे हैं, है ना। अगर आप ईमानदारी से आंसर कीजिएगा, बेईमानी मत कीजिएगा, है ना, बाद में बहुत पछताएंगे फिर। बी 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 आंसर करें, जितने बी आंसर करें बिल्कुल सही है। देखिए मैंने इसको भी याद करवा दो, एन फिर लिखा हुआ है क्रोच, इसका मतलब होता है अतिक्रमण करना। क्या होता है? अतिक्रमण करना, ट्रांसग्रेस करना। याद कैसे करें? आप बोलेंगे कि इन कॉकरोचों ने पूरे घर में अतिक्रमण कर रखा है। ऐसे ही आप मीनिंग भी याद कर सकते हैं। ठीक है, बात समझ में आ गई। इन क्रोच यानी कि इन कॉकरोच ने क्या किया है, घर में अतिक्रमण कर रखा है, तो ऐसे आप याद कर सकते हैं। So answer will be B. ठीक है, ई एन याद रखिएगा बस। क्लियर हो गई बात। चलिए इसके बाद आपको आंसर देना है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी का आंसर देना है, क्या होगा बताइए। और ठंड बहुत ज़्यादा है, थोड़ा सा आ, हाँ नो सर ईमानदारी से ही है, अदरवाइज अपना ही लॉस है। बिल्कुल प्रीति, है ना, मज़ा आ रहा है, रामनाथ करें, चलिए बहुत बढ़िया। <laughs> मज़ा तो आ रहा है, इमोजीज ये वाली बड़ी हमको बेकार लगती है। <laughs> चलिए बढ़िया सोनिया, ठीक है। आंसर दीजिए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी का क्या होगा बताइए। ट्वेंटी थ्री क्वेश्चन है टोटल, है ना, थोड़ा बिजी हो गया वरना ट्वेंटी फाइव पूरे हो जाते। चलिए नरेश थैंक यू। और इसमें याद रखिएगा क्या आंसर कर रहे हैं आप लोग, डी आंसर कर रहे हैं, तो जितने लोग डी आंसर कर रहे हैं बहुत बढ़िया। हाँ स्टैमरिंग का मतलब होता है हक लाना, एस टी ए स्टैमर में डबल एम होता है, ये बात ध्यान रखिएगा। स्टैमर मतलब हक लाना, स्टैमरिंग, ठीक है, स्टैमरिंग याद रखिएगा, यानी कि हक लाना होता है। आंसर विल बी डी, ठीक है, आंसर विल बी डी। इसके बाद आपको आंसर करना है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन का क्या होगा बताइए। चलिए क्या होगा क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन का आंसर? टाइम का पता ही नहीं चला। <laughs> ये बात तो है कि मेरी क्लास में टाइम का मालूम नहीं चलता। आंसर दीजिए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन का क्या होगा। चलिए, इसमें ट्वेंटी वन का डी आंसर किया है प्रियंका जोहरी ने। एनीबॉडी एल्स डी आंसर कर रहे हैं। चलिए देखिए, जितने लोग डी आंसर कर रहे हैं बहुत अच्छा आंसर कर रहे हैं, क्योंकि इसमें याद रखिएगा operation, O double P R E double S I O N, operation का मतलब होता है उत्पीड़न करना। क्या होता है? उत्पीड़न करना, किसी को मोलेस्ट करना, किसी को मोलेस्ट करना, ठीक है, याद रखिएगा उत्पीड़न। और एक होता है operation, O P E R R A T I O N, operation का मतलब चीड़ फाड़ करना। तो ये ऑपरेशन दूसरा है, ठीक है, इसमें डबल एस वाला है, ये ये उत्पीड़न है। So answer will be D, oppress करना, किसी को दबाना, उत्पीड़न करना, ठीक है। इसका आंसर देना क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू का क्या होगा बताइए, ठीक है, बताइए इसका आंसर क्या होगा, ट्वेंटी टू का क्या होगा बताइए, which one is correctly spelled. Sunil Yadav, देखिए नेट की प्रॉब्लम बेटा आपके यहाँ होगी, मेरे यहाँ तो नेटवर्क इशू बिल्कुल नहीं है, वाईफाई सही चल रहा है, कोई दिक्कत नहीं है। इसमें ट्वेंटी टू का आंसर जो आना स्टार्ट हुआ है वो सी कर रही हैं, कुछ लोग ए कर रहे हैं, कुछ लोग बी भी कर रहे हैं, बहुत लोग ए आंसर भी कर रहे हैं। तो जितने लोग ए आंसर कर रहे हैं वो बिल्कुल सही आंसर कर रहे हैं, जो ए वाले हैं भैया, जिन्होंने डबल एन लगाया है, I N है ना, डबल एन करना है आपको, फिर सी यू ओ यू एस ये लिखना है, इनोकुअस। तोड़ेंगे कैसे, इन लग गया, फिर नोकुअस ऐसे कर दीजिएगा, है ना, जो हमारी नोक को क्या करे, नुकसान पहुंचा, नोकू मतलब नाक, ऐसे समझ लीजिए, तो नुकसान होता है, लेकिन अगर इन लग गया तो बन गया आ नुकसान, यानी आ हानिकर आप कह सकते हैं, इसका मतलब आ हानिकर कह सकते हैं। तो जो हमारी नाक को नुकसान पहुंचा दे, नोकुअस हमारी नाक को कोई नुकसान पहुंचा दे, इन लग गया, इन ऑन, इन नॉन, सॉरी, इन इनोनुकस, इसका मतलब हो गया अहानिकर हो गया, ध्यान रखिएगा। So answer will be A, है ना, मेरी ही नाक फंस गई, चलिए कोई बात नहीं, ठीक है, हम्म, क्लियर हो गई बात, चलिए वेरी गुड। अब आपको आंसर देना क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री का क्या होगा बताइए, चलिए बताएं। <laughs> क्या होगा इसका आंसर बताएं, ट्वेंटी थ्री।
इतनी ठंड में तो बोला भी नहीं जा रहा है, अब फिर भी यहाँ सुबह से बैठे कानों में दर्द होने लगा ज़रूर मेरे कैप लगा लगा करके। अब मैं कैप हटा नहीं सकता क्योंकि मेरे बालों की दुर्दशा देख लेंगे आप तो डर जाएंगे, है ना। सारे बाल ऐणे बेणे कहणे हो गए हैं, ठंड में अकड़ गए हैं। चलिए इसमें आंसर कर रहे हैं बच्चे लोग, कर रहे हैं सर सी आंसर कर रहे हैं, कुछ लोग बी आंसर भी कर रहे हैं, कुछ लोग इसमें अलग अलग आंसर कर रहे हैं, सी आंसर कर रहे हैं। पूनम सिंह ने डी आंसर किया हुआ है, वेरी गुड पूनम। चलिए जिन्होंने डी आंसर किया वो बिल्कुल सही है। डिटरेंट का, डिटरेंट का मतलब होता है जो हतोत्साहित करता है, हतोत्साहित करता है जो वो, ठीक है, उसको बोलते हैं डिटरेंट, यानी कि डीमोटिवेट करने वाला। क्या करने वाला? डीमोटिवेट करने वाला, ठीक है। तो आंसर क्या होगा इसमें? D will be the right option. याद कैसे करेंगे? D E T E R, deter और रेंट, कि कब तक भैया रेंट में रहेंगे, यही हमको हतोत्साहित करा कि कब तक हम रेंट के कमरे में रह करके तैयारी करेंगे, है ना। डिटर रेंट, डिटर रेंट का मतलब होता है हतोत्साहित करने वाला। स्पेलिंग याद रखिएगा डी ई टी ई और double R E N T. Spelling कैसे तोड़ेंगे? D E T E R और फिर R E N T, deterrent का मतलब हतोत्साहित करने वाला। फीडबैक जरूर चाहिए क्लास के बाद में कि क्लास कैसी लगी, ठीक है। बाय, टेक केयर, नमस्कार एंड जय हिंद।